इस Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम मई सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं।
सेकंड वीक के।
जो एस्पिरेंट्स हमारे Daily Current Affairs नहीं देख पाए हैं वो इस वीडियो के थ्रू अपने मई फर्स्ट वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर कर सकते हैं। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। तो यदि आप हमारा PDF कोर्स बाय करना चाहते हैं तो या तो Current Affairs Funda ऐप से बाय कर सकते हैं या फिर लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे PDF कोर्स से संबंधित तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की।
Which state has launched app to track movement of sand mining vehicles? पूछ रहे हैं कि रेत खनन वाहनों की आवाजाही को ट्रैक करने के लिए किस राज्य ने ऐप लॉन्च किया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा हरियाणा। हरियाणा की चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर ने vehicle movement tracking system VMTS इस नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च की है, जो कि उन सभी व्हीकल्स को ट्रैक करेगा जो सैंड और अदर माइनिंग मटेरियल्स कैरी करते हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए, सीएम खट्टर ने हाल ही में एक अनाउंसमेंट और की है कि जो ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हैं नीरज चोपड़ा, इनका जो नेटिव विलेज है खानरा पानीपत, यहाँ पर एक स्टेडियम बनाया जाएगा। बाकी आप जानते हैं कि हरियाणा के जो गवर्नर हैं ये बंदारू दत्तात्रेय हैं और कैपिटल चंडीगढ़ है। साथ ही आपको जानना चाहिए, हमने ये भी जाना था कि हरियाणा का जो इस बार का बजट रहा है उसमें हरियाणा ने सुषमा स्वराज अवार्ड भी अनाउंस किए हैं, जो कि विमेंस डे पर दिए जाएंगे। Which state launched Jivala scheme? किस राज्य ने जीवाला योजना की शुरुआत की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा Maharashtra. Maharashtra department of prisons, इन्होंने एक लोन स्कीम लॉन्च की है, किनके लिए? For inmates serving sentences in jails across the state, जो राज्य की जेलों में सजा काट रहे हैं उन लोगों के लिए। जानते हैं इसके बारे में तो इस क्रेडिट स्कीम का नाम है नाम है जीवाला। इसका मतलब होता है मराठी में अफेक्शन। तो ये प्राइमरली उन लोगों के लिए ये स्कीम लॉन्च की है जो तीन साल से ज़्यादा तक की जिन्हें सजा हुई है, जेल में बंद हैं और वो इकले इकलौते जो है इनकम के सोर्स हैं अपनी फैमिली के।
तो इस स्कीम को पुणे की यरवदा सेंट्रल जेल से पायलट बेसिस पर अभी शुरू किया है और इसके बाद अगर ये सक्सेसफुल रहती है तो इसको 60 और प्रिजन्स में लॉन्च किया जाएगा। आपको जानना चाहिए इनिशियल फेज में पचास हज़ार रुपये का लोन यहाँ पर प्रोवाइड कराया जाएगा, जिस पर seven percent interest rate bank charge करेगा। अभी सेवन परसेंट इंटरेस्ट में से जो वन परसेंट है वो जो चार्ज किया गया है वो पेंशनर्स वेलफेयर फंड में कंट्रीब्यूट किया जाएगा और इस लोन के लिए कोई भी मॉर्गेज या फिर गारंटर प्रोवाइड कराने की आवश्यकता नहीं है। बाकी आप जानते हैं कि महाराष्ट्र पहला स्टेट है जिसने क्रिमिनल्स बायोमेट्रिक डेटाबेस भारत में लॉन्च किया है और सिडबी महाराष्ट्र को जो आई टी आईज़ हैं महाराष्ट्र में या फिर पॉलिटेक्निक्स हैं उनके रिवाइव के लिए 600 करोड़ रुपए भी प्रोवाइड कराएगा। और हम जानते हैं कि महाराष्ट्र के जो गवर्नर हैं ये भगत सिंह कोश्यारी है, कैपिटल मुंबई है। साथ ही हाल ही में हमने देखा कि महाराष्ट्र में जो है कंप्लीटली डिजिटल बस सर्विस शुरू की गई है, जिसे कहा जा रहा है कि ये भारत की पहली कंप्लीटली डिजिटल बस सर्विस है। इसमें टिकट भी आप डिजिटली अपने बुक करा सकते हैं। Who has been given additional charge of chairman Central Board of Direct Taxes? केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, संगीता सिंह। तो संगीता सिंह आईआरएस ऑफिसर हैं। इन्हें Central Board of Direct Taxes यानी कि सीबीडीटी का चेयरमैन के रूप में एडिशनल चार्ज दिया गया है, क्योंकि अब तक जो इस पोजीशन पर रहे जेबी मोहापात्रा ये रिटायर हो चुके हैं 30 अप्रैल को। What is the gross revenue collection of GST in April 2022? April 2022 में जीएसटी का सकल राजस्व संग्रह कितना रहा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 1.68 लाख करोड़ रुपीस। तो देखिए जुलाई 2017 जब जीएसटी आपका लागू हुआ था, रोल आउट हुआ था, उसके बाद से अब तक सबसे ज़्यादा जो जीएसटी कलेक्शन हुआ है, जो ग्रोस जीएसटी कलेक्शन हुआ है, वो अप्रैल 2022 के महीने में हुआ है और ये रहा 1.68 लाख करोड़ रुपीस का। तो एक डेटा रिलीज़ किया गया यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर मिनिस्ट्री ने, उन्हीं के द्वारा ये न्यूज़ सामने आई है। आपको जानना चाहिए कि अप्रैल 2021 में 1.40 लाख करोड़ रुपीस का जीएसटी कलेक्ट हुआ था, बात करें 2021 की, और अब 20% इंक्रीज हो गया है और ये इस बार 2022 में कलेक्ट किया गया 1.68 लाख करोड़ रुपीस का। आपको जानना चाहिए कि अगर हम किसी एक सिंगल डे की बात करें तो 20 अप्रैल इस दिन सबसे ज़्यादा जो है टैक्स कलेक्ट किया गया और ये रहा सत्तावन हज़ार आठ सौ सैंतालीस करोड़ रुपए का, जो कि लगभग 9.58 लाख ट्रांजैक्शंस के थ्रू प्राप्त हुआ है।
What is the theme for World Red Cross Day 2022? विश्व रेड क्रॉस दिवस 2022 जो कि 8 मई को मनाया जाता है, इसका थीम क्या रहा 2022 में? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, बी ह्यूमन काइंड। तो वर्ल्ड रेड क्रॉस डे, जिसे रेड क्रेसेंट डे के नाम से भी जाना जाता है, यह हर साल 8 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। 8 मई को क्यों किया जाता है? क्योंकि इस दिन हेनरी दुतान, डुनांत, जो कि International Committee of the Red Cross I R I C R C इसके फाउंडर रहे हैं, इनकी बर्थ एनिवर्सरी 8 मई को होती है। आपको जानना चाहिए 1901 में इन्हें नोबेल पीस प्राइज भी दिया गया था। इनका जन्म 8 मई अट्ठाईस, अठारह सौ अट्ठाईस को हुआ था और जो फर्स्ट रेड क्रॉस डे है ये सेलिब्रेट किया गया 8 मई 1948 को। आपको जानना चाहिए जो ये International Committee of the Red Cross है, इसको 3 बार नोबेल पीस प्राइज मिल चुका है, 1917 में, 1944 में और 1963 में। ये फैक्ट काफ़ी महत्वपूर्ण है, नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। बाकी आपको जानना चाहिए इसका थीम 2022 में रहा है बी ह्यूमन काइंड। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए 8 और 9 मई को time of remembrance and reconciliation for those who lost their lives during the Second World War, ये डे भी मनाया जाता है। North East India's first cow ambulance service has been started in which state? पूर्वोत्तर भारत की पहली गाय एम्बुलेंस सेवा किस राज्य में शुरू की गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा आसाम। तो देखिए आसाम के डिब्रूगढ़ डिस्ट्रिक्ट में एक एम्बुलेंस सर्विस लॉन्च की गई है, जो कि जो बीमार हैं या फिर चोटिल हैं काउस, उनके लिए ये एम्बुलेंस सर्विस लॉन्च की गई है। आपको बता दें पूरे नॉर्थ ईस्ट एरिया में ये पहली इस तरह की एम्बुलेंस सर्विस लॉन्च की गई है। बाकी आप जानते हैं कि आसाम के जो चीफ मिनिस्टर हैं हिमंत बिस्वा शर्मा हैं और चीफ, अ, गवर्नर यहाँ के जगदीश मुखी हैं। कैपिटल आसाम की दिसपुर है और लार्जेस्ट सिटी है गुवाहाटी। हाल ही में अगर हम देखें असम से संबंधित Current Affairs, तो हमने देखा कि फ्लिपकार्ट ने नॉर्थ ईस्ट रीजन का पहला फुलफिलमेंट सेंटर ये आसाम के गुवाहाटी में लॉन्च किया है। साथ ही हमने ये भी देखा था कि इंडिया का first pure green hydrogen pilot plant ये भी आसाम में कमीशन किया गया। Which bank launched skill loans in association with the additional skill acquisition programme? पूछ रहे हैं कि किस बैंक ने अतिरिक्त कौशल अधिग्रहण कार्यक्रम के सहयोग से कौशल ऋण शुरू किया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा केनरा बैंक।
तो देखिए केरला के जो हायर एजुकेशन मिनिस्टर हैं डॉक्टर आर बिंदु, इन्होंने केरला बैंक का skill launch, skill loan launch किया है। किसके साथ मिलकर? Additional skill acquisition programme ASAP के साथ मिलकर। तो उन सभी स्टूडेंट्स को जो कि केरल या फिर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है इनके द्वारा जो रिकॉग्नाइज्ड एजेंसीज हैं यहाँ से स्किल ट्रेनिंग प्रोग्राम ले रहे हैं, तो उनको पाँच हज़ार से डेढ़ लाख रुपए तक का लोन, लोन प्रोवाइड कराया जाएगा। बाकी केनरा बैंक के बारे में आप जानते हैं, M D and C O L V Prabhakar हैं, हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है। टैगलाइन इस बैंक की है together we can. M Narayanan appointed as the part time chairman of which bank? M Narayanan को किस बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, सिटी यूनियन बैंक। तो देखिए सिटी यूनियन बैंक ने कहा है कि आरबीआई ने एम नारायणन को हम हमारा हमारे बैंक का यानी कि सिटी यूनियन बैंक का पार्ट टाइम चेयरमैन नियुक्त करने की मंजूरी दे दी है दो साल के लिए, और ये आर मोहन को सक्सीड करेंगे। बाकी सिटी यूनियन बैंक की बात करें, M D and C O doctor N Kamakoti हैं। टैगलाइन है ट्रस्ट एंड एक्सीलेंस सिंस 1904 और हेडक्वार्टर्स है इसका कुंबाकोनम तमिलनाडु में। और हाल ही में हमने एक करंट अफेयर पढ़ा था सिटी यूनियन बैंक से संबंधित कि इस बैंक ने एक fitness watch debit card launch किया है, किसके साथ मिलकर? गोक्वी के साथ मिलकर। World thalassemia day is observed on which day? विश्व थैलेसीमिया दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 8 मई। तो हर साल 8 मई को वर्ल्ड थैलेसीमिया डे मनाया जाता है। इस बार इसका थीम रहा be aware share care, working with the global community as one to improve thalassemia knowledge. आपको जाना चाहिए थैलेसीमिया एक इनहेरिटेड ब्लड डिसऑर्डर है जिसके कारण हमारे बॉडी में पर्याप्त मात्रा में हेमोग्लोबिन नहीं क्रिएट हो पाता है और इसके कारण जो हमारी ब्लड सेल्स हैं वो वीक हो जाती हैं और डिस्ट्रॉय होती रहती हैं। India's first flow chemistry technology hub setup in which city? Bharat का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब किस शहर में स्थापित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा हैदराबाद। तो हैदराबाद तेलंगाना में doctor Reddy's institute of life sciences, यहाँ पर एक flow chemistry technology hub setup किया गया है। फ्लो केमिस्ट्री का मतलब होता है, आपने देखा होगा जो ट्यूब है या फिर जो पाइप है उनमें जो भी केमिकल रिएक्शंस होती हैं उनको परफॉर्म किया जाता है, तो वो जो पूरा प्रोसेस है उसको बोलते हैं flow chemistry.
What is the rank of India in estimated crypto gains in 2021? 2021 में अनुमानित क्रिप्टो लाभ में भारत की रैंक क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा ट्वेंटी फर्स्ट। तो देखिए हम सभी जानते हैं कि लास्ट ईयर जो है क्रिप्टो मार्केट की जो ग्रोथ रही है वो काफ़ी अच्छी रही है और 2021 में ये 1.5 ट्रिलियन यूएस डॉलर तक पहुंच गई और दिसंबर 2021 की यदि बात करें हम तो ये 2.3 ट्रिलियन यूएस डॉलर रही है। तो 2021 की शुरुआत में 1.5 ट्रिलियन यूएस डॉलर रही, जबकि दिसंबर 2021 यानी कि 2021 के लास्ट में 2.3 ट्रिलियन यूएस डॉलर तक पहुंच गई है, ऐसा कहा है कोइन गेको डेटा के द्वारा। आपको जानना चाहिए कि ग्लोबली जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने 2021 में 162.7 बिलियन यूएस डॉलर क्रिप्टो गेन हासिल किए हैं और साथ ही यूएस की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा जो क्रिप्टो गेन है वो यूएस द्वारा दर्ज किया गया, इनके द्वारा प्राप्त किया गया 47 बिलियन यूएस डॉलर का। दूसरे नंबर पर यूके है, फिर जर्मनी है, फिर जापान है, फिर चाइना है। भारत की बात करें तो भारत ट्वेंटी फर्स्ट पोजीशन पर है, जहां पर 1.85 billion US dollar crypto currency gains जो है हासिल किए गए। Which IIT has signed a letter of agreement with India Meteorological Department to develop climate solutions? जलवायु समाधान विकसित करने के लिए किस आईआईटी ने भारत मौसम विज्ञान विभाग के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है आईआईटी बॉम्बे। तो Indian Institute of Technology Bombay ने जो क्लाइमेट सॉल्यूशंस के लिए, यानी कि जो क्लाइमेट से संबंधित जो दिक्कतें हैं उन पर सॉल्यूशंस, उनके समाधान के लिए इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी के साथ एक लेटर ऑफ एग्रीमेंट साइन किया है। Who is the author of the new book titled Leaders, Politicians, Citizens? Leaders, Politicians, Citizens नामक नई पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है राशिद किदवा। राशिद किदवई है, किदवई, राशिद किदवई। तो देखिए leaders, politicians, citizens, 50 figures who influence India's politics, इसको लिखा है राशिद किदवई ने और ये 50 ऐसे लोगों के बारे में जो है ये किताब बताती है जिन्होंने भारत का जो पॉलिटिकल लैंडस्केप है उसको इन्फ्लुएंस किया है। Which company has launched M fifteen petrol with fifteen percent blend of methanol with petrol? किस कंपनी ने पेट्रोल के साथ मेथनॉल के 15% मिश्रण के साथ एम फिफ्टीन पेट्रोल लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन ए है इंडियन ऑयल। तो देखिए इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने M fifteen petrol roll out किया है, लॉन्च किया है, जिसमें कि पेट्रोल में 15% मेथनॉल, मेथनॉल ब्लेंड किया गया है और इसको पायलट बेसिस पर लॉन्च किया गया है असम के तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में। बाकी आप जानते हैं इंडियन ऑयल के बारे में, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है, चेयरमैन श्रीकांत माधव वैद्य हैं।
Defender Europe 2020, uh, uh, Defender Europe 22 is a multinational and combined exercise organized by which country's armed forces? Defender Europe 22 किस देश के सशस्त्र बलों द्वारा आयोजित एक बहुराष्ट्रीय और संयुक्त अभ्यास है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है यूनाइटेड स्टेट्स। तो देखिए डिफेंडर यूरोप 22 और स्विफ्ट रिस्पॉन्स 22 SR 22 ये multinational regular joint and combined exercise हैं जो कि यूनाइटेड स्टेट्स आर्म फोर्सेस द्वारा ऑर्गेनाइज की जाती हैं, ताकि जो यूएसए है और नेटो इनके जो पार्टनर एलाइज हैं उनके बीच आगामी कोई चैलेंजेस हो, कोई चुनौती हो तो उससे कैसे निपटा जाए, इस बारे में अपनी तैयारी और डिस्कशन वगैरह करते हैं। बाकी आपको जानना चाहिए 9 कंट्रीज़ में हो रही है और शुरुआत इसकी पोलैंड से हुई है, बाकी 8 कंट्री में भी ये हो रही है। टोटल मिलाकर मतलब 9 कंट्रीज इसकी वेन्यू रहे। Who has taken over as the managing director of the TVS Motor Company? TVS Motor Company के प्रबंध निदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला है? सही आंसर ऑप्शन डी है सुदर्शन वेणु। तो TVS मोटर कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर होंगे सुदर्शन वेणु और इस कंपनी के चेयरमैन है Ralf Dieter Speth. Who assumed charge as the director general inspection and safety? महानिदेशक निरीक्षण और सुरक्षा के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है संजीव कपूर। तो देखिए एयर मार्शल संजीव कपूर, इन्होंने इंडियन एयरफोर्स का जो हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली, यहाँ पर director general inspection and safety के रूप में जो है अपना चार्ज ले लिया है। और हाल ही में आपको जानना चाहिए कि संजय महिंद्रू, इन्होंने इन्हें नवल स्टाफ का डिप्टी चीफ भी अपॉइंट किया गया है। तो दोनों न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
Who is Kami Rita Sherpa? पूछ रहे हैं कि कामी रीता शेरपा कौन है। ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा माउंटेनियर, पर्वतारोही। जानेंगे कि क्यों न्यूज़ में है। तो देखिए नेपाल से हैं ये माउंटेनियर कामी रीता शेरपा और ये माउंट एवरेस्ट जिसकी आप हाइट कहेंगे अठासी सौ उनचास मीटर है, टॉलेस्ट पीक है वर्ल्ड में, आप सभी जानते हैं। इसको 26वीं बार इन्होंने फतेह किया, इस पर चढ़ाई की है। तो नेपाल में जन्मे है 1970 में और मई उन्नीस सौ चौरानवे में पहली बार ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़े थे। Solar Energy Corporation of India has signed an MOU with which ministry to set up solar energy panels? सौर ऊर्जा निगम ने सौर ऊर्जा पैनल स्थापित करने के लिए किस मंत्रालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स।
सेकी यानी कि solar energy corporation of India, इसने एक एमओयू साइन किया है union ministry of home affairs के साथ, जिसके तहत जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज हैं, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड हैं, तो इनके जो कैंपसेज हैं वहाँ पर सोलर पैनल लगाए जाएंगे। आपको जानना चाहिए जो solar energy secure corporation of India है, इसकी एमडी श्रीमती सुमन शर्मा है और ये इकलौता पीएसयू है ministry of new and renewable energy के तहत जो कि सोलर सेक्टर में कार्य करता है। Which of the following has signed an MOU with Association for Voluntary Action for a Trafficking Free Nation? निम्नलिखित में से किसने एक तस्करी मुक्त राष्ट्र के लिए association for voluntary action AVA के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी होगा, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। चलिए जानते हैं इस न्यूज़ के बारे में। ट्रैफिकिंग फ्री नेशन, ट्रैफिकिंग का मतलब होता है इलीगली किसी चीज़ का ट्रांसपोर्टेशन। तो देखिए जो ट्रैफिकिंग फ्री नेशन बनाने के उद्देश्य से रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स आरपीएफ ने एक एमओयू साइन किया है association for voluntary action AVA। आपको जानना चाहिए रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स हाल ही में न्यूज़ में था, किस लिए? ऑपरेशन आहत से, ऑपरेशन आहत को लेकर भी जो है ये न्यूज़ में था। ये किससे संबंधित था? जो रेलवे के थ्रू जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, है ना, इलीगल जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है उसके अगेंस्ट जो है एक्शन लेने से ये संबंधित रहा है। आपको जानना चाहिए एसोसिएशन ऑफ वॉलंटरी एक्शन, जिसे आप बचपन बचाओ आंदोलन के नाम से भी जानते हैं, ये कैलाश सत्यार्थी चिल्ड्रंस फाउंडेशन इससे एसोसिएटेड है। कैलाश सत्यार्थी को भी आप जानते होंगे, नोबेल प्राइज़ विनर है। और ये जो फाउंडेशन है इसका मकसद यही रहता है कि जो बच्चों के साथ जो वायलेंस होता है, किसी भी तरह का वायलेंस होता है, उसको एलिमिनेट करना। Name the Indian shooter who has won gold medal in men's 10 meter air rifle event in the 24th Deaflympics in Brazil. उस भारतीय निशानेबाज का नाम बताइए जिसने ब्राजील में 24वें डेफलिम्पिक में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। सही आंसर ऑप्शन सी है, धनुष श्रीकांत। तो देखिए डेफलिम्पिक्स 24वां एडिशन है और ये कैक्सियास डो सुल ब्राज़ील में चल रहे हैं और यहाँ पर भारत के धनुष श्रीकांत ये फर्स्ट इंडियन शूटर बन गए हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है men's 10 metre air rifle event में। इनके अलावा जो शौर्य सैनी है इन्होंने भी ब्रॉन्ज मेडल जीता है। आपको जानना चाहिए इंडियन बैडमिंटन टीम ने यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता है जापान को हराकर।
Who won the Sunway Formentera Open chess tournament? Sunway Formentera Open शतरंज टूर्नामेंट किसने जीता? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा डी गुकेश। डी गुकेश यानी कि Dommaraju Gukesh Indian grand master हैं। उन्होंने स्पेन में आयोजित सनवे फॉर्मेंटेरा ओपन 2022 चेस टूर्नामेंट को जीत लिया है। अच्छा, हाल ही में हमने चेस के इवेंट कई सारे पढ़े हैं, तीन मुख्यतः तीन चार इवेंट हमने पढ़े हैं और उनमें कौन जीता है उनको भी हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं, MCQ फॉर्मेट में कराया हुआ है। फिर से बात करते हैं दोमाराजू गुकेश यानी कि डूके की डी गुकेश की। इन्होंने मैनोरका ओपन चेस टूर्नामेंट जीता है। La Roda international open chess tournament title भी इन्होंने ही जीता है। साथ ही आपको जाना चाहिए रमेश बाबू प्रागनंदा, इन्होंने भी इन्होंने जो है रेजाविक ओपन चेस टूर्नामेंट जीता। और हाल ही में बिल्कुल लेटेस्ट हमने पढ़ा वैशाली रमेश बाबू, इन्होंने Heraklion 2022 eighth Fischer memorial chess tournament जीता है। तो इसी तरह से आप अपने नोट्स में बना लिख लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। Which bank unveiled digital broking solution e broking? किस बैंक ने डिजिटल ब्रोकिंग समाधान ई ब्रोकिंग का अनावरण किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा इंडियन बैंक। तो देखिए पब्लिक सेक्टर इंडियन बैंक ने एक डिजिटल ब्रोकिंग सॉल्यूशन लॉन्च किया है ई ब्रोकिंग। तो इसके तहत जो इंडियन बैंक के कस्टमर्स हैं वो डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं और ट्रेडिंग अकाउंट फैसिलिटी का फ़ायदा उठा सकते हैं। बाकी आप जानते हैं इंडियन बैंक के M D and C O Shantilal Jain है, हेडक्वार्टर्स चेन्नई तमिलनाडु में है। टैगलाइन है taking banking technology to common man या फिर योर ओन बैंक। हाल ही हमने इंडियन बैंक से संबंधित दो महत्वपूर्ण Current Affairs पढ़े। एक तो ये कि कार लोन्स के लिए मारुति सुजुकी ने इंडियन बैंक के साथ पार्टनरशिप की है और दूसरा ये कि इंडियन बैंक ने अपने प्रोजेक्ट वेव के तहत pre approved personal loan product इसको लॉन्च किया है। Which company signed MOU with NEHHDC to support small and traditional artisans from the Northeast? पूर्वोत्तर के छोटे और पारंपरिक कारीगरों को कारीगरों का समर्थन करने के लिए किस कंपनी ने NEHHDC के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए होगा इट्सी। चलिए जानते हैं इट्सी। तो देखिए इसने पार्टनरशिप की है NEHHDC, इसका मतलब क्या है? North Eastern Handicrafts and Handloom Development Corporation. तो इसके तहत जो नॉर्थ ईस्ट रीजन के स्मॉल सेलर्स हैं, वीवर्स हैं, आर्टिशंस हैं, तो इनको एक मार्केट प्लेस प्रोवाइड कराएगा एटसी। आपको जानना चाहिए एटसी जिसकी स्थापना 2005 में हुई थी, इसका हेडक्वार्टर्स ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में है। और जैसे कि और पोर्टल हैं अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, उसी तरह से ये भी है। और बालर बायर्स और जो सेलर्स हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पर ये जोड़ता है।
Which scheme completed seven years on ninth May 2022? उन 9 मई 2022 को किस योजना के सात साल पूरे हो गए हैं? अटल पेंशन योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना या फिर ऑल ऑफ द अबव। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, ऑल ऑफ द अबव. जानते हैं इनके बारे में। तो देखिए जो तीन सोशल सिक्योरिटी यानी कि जन सुरक्षा स्कीम है जिनका नाम है P M J J B Y, P M S B Y और ए पी वाई, इनकी सेवन्थ एनिवर्सरी मनाई गई 9 मई 2022 को। आपको जानना चाहिए तीनों ही स्कीम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 9 मई 2015 को कोलकाता वेस्ट बंगाल से लॉन्च की गई थी। बारी बारी से एकदम समराइज रूप में इनको पढ़ेंगे। तो पहला है पी एम जे जे वाई यानी कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, महत्वपूर्ण है। तो किसी भी कारण डेथ यदि हो जाती है उसको ये कवर करता है, उसके लिए ये इंश्योरेंस प्रोवाइड कराता है। एज लिमिट इसमें 18 से 50 साल की है जो इनरोल होने की है, और इसमें 2 लाख रुपए तक का जो है इंश्योरेंस कवर मिलता है यदि डेथ हो जाती है किसी भी कारण से, और प्रीमियम इसमें देना पड़ता है 330 रुपीज़ पर एनम। दूसरी बात करते हैं पी एम एस बी वाई यानी कि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की। तो ये भी एक इंश्योरेंस कवरेज है, या तो डेथ हो जाती है या फिर डिसेबल हो जाते हैं एक्सीडेंट के कारण। तो इसमें जो एज ग्रुप है वो 18 से 70 साल की है, और यदि डेथ हो जाती है, एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है या फिर पूरी तरह से डिसेबल हो जाते हैं तो 2 लाख रुपए तक का यहाँ पर मुआवजा देती है कंपनी, और या फिर अगर पार्शियल डिसेबिलिटी है तो 1 लाख रुपए तक का जो है इंश्योरेंस अमाउंट मिलता है। और इसमें जो प्रीमियम है ये 12 रुपये का प्रीमियम है पर एनम। बात करें अगर हम अटल पेंशन योजना की, तो ये जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो लोग हैं उनको एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी प्रोवाइड कराता है। और Atal pension Yojana pension fund regulatory and development authority P F R D A द्वारा एडमिनिस्टर्ड की जाती है। एज ग्रुप कई बार पूछा जाता है, 18 से चालीस चालीस साल के लिए ये जो है एलिजिबल है ये स्कीम, ये आप जरूर याद रखिएगा। और इसमें मिनिमम मंथली पेंशन जो है ये हज़ार रुपये, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार और पाँच हज़ार मिलती है साठ साल की एज में। जो भी कंट्रीब्यूशन है उसके हिसाब से ये अमाउंट मिलती है। बाकी आपको जानना चाहिए जो P M J J B Y है इसमें बारह दशमलव सात छः करोड़ से ज़्यादा एनरोलमेंट्स हो चुके हैं। पी एम एस बी वाई में अट्ठाईस दशमलव तीन सात करोड़ से ज़्यादा एनरोलमेंट्स हो चुके हैं और ए पी वाई में चार करोड़ से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। How many centers of National Institute of Electronics and Information Technology NIELIT inaugurated in Northeast region? उत्तर पूर्व क्षेत्र में राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान के कितने केंद्रों का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा फाइव।
तो देखिए राजीव चंद्रशेखर जो कि minister of state for electronics and IT, entrepreneurship and skill development है, इन्होंने पांच centre of national institute of electronics and information technology यानी कि NIELIT इनको नॉर्थ ईस्ट रीजन में जो है इनॉग्रेट किया है। कहाँ कहाँ ये खोले गए हैं? डिब्रूगढ़, दीमापुर, जोरहाट, पासीघाट और सेनापति में। Jito connect 2022 held in which city? Jito connect 2022 किस शहर में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा पुणे। यहाँ पर आप देख सकते हैं six, seventh and eighth May 2022 Jito connect 2022 Pune, together towards tomorrow. चलिए जानते हैं इसके बारे में क्यों चर्चा में रहा। जीतो कनेक्ट 2022 इसका जो इनॉग्रल सेशन रहा इसको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा एड्रेस किया गया है। क्या मतलब है जीतो का? जैन इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो इसको कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया? गंगाधाम एनेक्स पुणे में। तो ये एक ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि जितने भी जैन्स कम्युनिटी के लोग हैं उनको कनेक्ट करती है world wide. Regional conference of cluster based business organisations CBBO organised in which city? समुदाय आधारित व्यापार संगठनों क्षेत्रीय सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा जयपुर। चलिए जानते हैं। तो union minister of state for agriculture and farmers welfare Kailash Chaudhary, इन्होंने regional conference of cluster based business organisation इसको जयपुर राजस्थान में जो है इनोग्रेट किया है। और ये किसके तहत किया गया है? जो formation and promotion of ten thousand F P Os हैं इस स्कीम के तहत। किस मिनिस्ट्री द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया? Ministry of agriculture and farmers welfare. Which company has inked an agreement with New Space India Limited to launch its low Earth orbit close satellites? किस कंपनी ने न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के साथ अपने लो अर्थ ऑर्बिट क्लोज उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा वन वेब। तो भारती बैक्ड वन वेब इसने एक एग्रीमेंट साइन किया है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के साथ। आपको जानना चाहिए new space India limited NSIL जिसे कहते हैं, ये इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी इसरो की कमर्शियल आर्म है। तो इन दोनों ने एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसके तहत ये low earth orbit satellites launch करेंगे और 2022 में ही करेंगे। कहाँ से? सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से। Who has been named as chairman and managing director of HPCL? HPCL के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक का आपको नाम बताना है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा पुष्प कुमार जोशी। तो पुष्प कुमार जोशी ये Hindustan petroleum corporation limited HPCL के जो है नए चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर बनाए गए हैं। इन्होंने मुकेश कुमार सुराना को सक्सीड किया है।
Vipul Maheshwari and Anil Maheshwari are the authors of which book. तो चार बुक्स आपके सामने हैं, आपको बताना है विपुल माहेश्वरी और अनिल माहेश्वरी द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है। सही आंसर ऑप्शन सी है the power of the ballot. बिल्कुल लेटेस्ट बुक है इसलिए ये चर्चा में है। पावर ऑफ the ballot ये पुस्तक लिखी है विपुल माहेश्वरी और अनिल माहेश्वरी ने। तो इसमें बैलेट से जो वोटिंग होती है उसकी पावर बताई गई है, क्योंकि जो वोटिंग का जो डिजिट डिजिटाइज डिजिटाइजेशन हुआ है वोटिंग का, ठीक है, उसमें भी कई तरह की मैल प्रैक्टिसेस देखी गई हैं, कई तरह के आरोप प्रत्यारोप लगते रहते हैं, ठीक है। तो उसके तहत बताया गया है कि जो बैलेट जो वोटिंग का सिस्टम है उसकी क्या पावर है, उसकी क्या महत्वता है। 5000 year old jewellery manufacturing factory found in which states Rakhigarhi. किस राज्य के राखीगढ़ी में 5000 साल पुरानी ज्वेलरी बनाने की फैक्ट्री मिली है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा हरियाणा। तो देखिए महत्वपूर्ण है अभी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो कि हरियाणा के राखीगढ़ी में पिछले 32 साल से जो है एक्सकेवेशन का कार्य कर रहा है, खुदाई का कार्य कर रहा है। तो इसके हाथ एक नई डिस्कवरी लगी है जिसमें इसने 5000 साल पुराने ज्वेलरी मेकिंग फैक्ट्री को जो है अनवेल किया है, इसको खोजा है। साथ ही यहाँ पर दो महिलाओं के स्केलेटन्स मिले हैं, ज्वेलरी, यूटेंसिल्स, अदर आर्टिफैक्ट्स भी यहाँ पर मिले हैं एक्सकेवेशंस के तहत। एक्सकेवेशन मतलब जो खुदाई होती है इनकी है इसको। आपको जानना चाहिए जो राखीगढ़ी है ये एक विलेज है और इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो है one of the oldest archaeological sites है जो इंडस वैली सिविलाइजेशन से बिलोंग करती है, हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट में आती है। जो हरियाणा के एस्पिरेंट्स हैं जो देख रहे हैं हरियाणा का जो एग्ज़ाम देते हैं, कई बार एग्ज़ाम में पूछा जाता है कि राखीगढ़ी हरियाणा के किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो याद रखिएगा हिसार डिस्ट्रिक्ट में है। Santoor maestro Pandit Shiv Kumar Sharma who passed away recently was born and brought up at which place. Santoor वादक पंडित शिव कुमार शर्मा जिनका हाल ही में निधन हो गया, का जन्म किस स्थान पर हुआ था? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा जम्मू। तो देखिए संतूर वादक और Indian classical music composer Pandit Shiv Kumar Sharma, इनका हाल ही में चौरासी वर्ष की उम्र में मुंबई में कार्डियक अरेस्ट के कारण निधन हो गया है। मानकर चलिए यहाँ से क्वेश्चन आपके पास आएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है कि किससे संबंधित थे, संतूर से संबंधित थे या फिर किससे संबंधित थे, या फिर इनडायरेक्ट क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, वो मैं आपको बताऊंगा और किस तरह से क्वेश्चन आ सकता है। एक तो यही आप याद रखेंगे कि इनका जन्म जम्मू में हुआ था तेरह जनवरी उन्नीस सौ अड़तीस को। इन्होंने अपना फर्स्ट सोलो परफॉर्मेंस जो रिकॉर्ड की थी वो नाइनटीन सिक्सटी में की थी और सबसे पहले इन्होंने जो है शांताराम की जो फिल्म है झनक झनक पायल बजे, इसमें बैकग्राउंड म्यूजिक दिया था जो कि काफ़ी फेमस रहा। अच्छा, इनके अवार्ड्स की बात करें तो संदी, संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड इनको नाइनटीन एट्टी सिक्स में दिया गया, पद्मश्री नाइनटीन नाइन्टी वन में दिया गया और पद्म विभूषण टू थाउजेंड वन में दिया गया। तो तीन चीज़ें आप बेसिकली याद रखेंगे, संतूर से संबंधित हैं, जम्मू में इनका जन्म हुआ था और ये तीन अवार्ड याद रखें, खास करके पद्म विभूषण इन्हें साल 2001 में मिला था और संगीत नाटक एकेडमी 1986 में। चलिए आगे बढ़ते हैं। An eco friendly museum has been constructed in which state to honour Adi warriors? आदि योद्धाओं को सम्मानित करने के लिए किस राज्य में एक इको फ्रेंडली संग्रहालय का निर्माण किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, अरुणाचल प्रदेश। चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो एक इको फ्रेंडली म्यूजियम बनाया गया है अरुणाचल प्रदेश के सियांग डिस्ट्रिक्ट के कॉमसिंग हैमलेट में। तो विलेजर्स ने बनाया है और क्यों बनाया है? जो आदि वॉरियर्स रहे हैं, आदि वॉरियर्स ने जो है 1911-12 में एक ब्रिटिश ऑफिशियल को जो है असैसिनेट कर दिया था ड्यूरिंग अ स्कर्मिश। ये आप याद रखेंगे, स्कर्मिश का मतलब होता है लोगों के बीच झड़प, एक छोटी फाइट हो जाती है ना, कभी कभी झड़प हो जाती है, a short fight between groups of people, तो कोई झड़प हो गई होगी उस ब्रिटिश ऑफिशियल के साथ, तो इन्होंने उसको एसेसिनेट कर दिया था। तो ये भी आप याद रखेंगे, महत्वपूर्ण शब्द है। थोड़ी सी जानकारी अरुणाचल प्रदेश के बारे में लेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। बेसिक तो यही है कि कैपिटल ईटानगर है, गवर्नर बी डी मिश्रा और चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू है। आपको जानना चाहिए 1972 तक अरुणाचल प्रदेश को north east frontier agency NEFA के नाम से जाना जाता था और ये फैक्ट कई तरह के एग्जाम में पूछा जा चुका है कई बार। साथ ही आपको जानना चाहिए 20 जनवरी 1972 को इसे यूनियन टेरिटरी का स्टेटस दिया गया और नाम इसका अरुणाचल प्रदेश किया गया। उसके बाद पूर्ण राज्य का दर्जा इसे 20 फरवरी 1987 को मिला है। आपको यहाँ के फोक डांस के बारे में जानना चाहिए, मोपिन, सोलुंग, लोसार, बोरीवुड एंड द्री। ये द्री फोक डांस कई बार पूछा जाता है, द्री फेस्टिवल के नाम से भी जाना जाता है। पासीघाट है यहाँ पर, परशुराम कुंड है, ये महत्वपूर्ण है, नामधापा नेशनल पार्क है, मौलिंग नेशनल पार्क है, बोमडीला तवांग, ये प्लेसेस हैं यहाँ पर, और अपतनी ट्राइबल पीपल, ये भी कई बार पूछा जाता है। तो सभी इंपॉर्टेंट है, जरूर नोट डाउन कीजिएगा आप। Which bank has launched express car loans? किस बैंक ने एक्सप्रेस कार लोन लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, H D F C bank. तो देख सकते हैं H D F C bank launches industry first 30 minute express car loan. चलिए जानते हैं, H D F C bank ने एक्सप्रेस कार लोन्स लॉन्च किया है अपने जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं और साथ साथ जो न्यू कस्टमर्स हैं उनके लिए। तो इसमें का क्या होगा, यदि आप कार लेने के लिए 20 लाख रुपए तक का भी लोन लेते हैं तो जो अमाउंट है डायरेक्ट आपके डीलर जो है उसकी अकाउंट में with in half an hour, आधे घंटे के अंदर जो है क्रेडिट कर दिया जाएगा। बाकी आप जानते हैं H D F C bank के बारे में, सी ई ओ शशिधर जगदीशन है, हेडक्वार्टर्स मुंबई है, tagline we understand your world है। हाल ही में हमने ये भी पढ़ा था कि H D F C bank ये फर्स्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक बन गया जिसने हिमाचल प्रदेश के केलोंग में जो है ब्रांच ओपन की है। साथ ही आपको जानना चाहिए H D F C limited और H D F C bank ने हाल ही में ट्रांसफॉर्मेशनल मर्जर अनाउंस किया है।
Name the tennis player who became the youngest ever to win the Madrid Open. उस टेनिस खिलाड़ी का नाम बताइए जो मैड्रिड ओपन जीतने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बने हैं। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा कार्लोस एल्करास। तो देखिए 19 साल के हैं और स्पेन के हैं कार्लोस एल्करास, तो ये यंगेस्ट चैंपियन बन गए हैं जिन्होंने मैड्रिड ओपन को जीता है। और किसे हराया इन्होंने फाइनल में? इन्होंने हराया है जर्मनी के अलेक्जेंडर जेवरेव को। साथ ही आपको जानना चाहिए क्ले कोर्ट में राफेल नडाल और नोवाक जोकोविच को हराने वाले ये फर्स्ट टेनिस प्लेयर बन गए हैं। तो देखिए 19 वर्ष के हैं, तो इस हिसाब से लगता है काफ़ी बड़े प्लेयर ये बनने वाले हैं आगे आने वाले टाइम में। बाकी वीमेंस सिंगल्स का जो टाइटल जीता है ये ऑन्स जेबियर ने जीता है, ट्यूनीशिया की हैं ये, इन्होंने जेसिका पेगुला को हराया है। बाकी मेंस डबल आप देख सकते हैं इन्होंने जीता और वीमेंस डबल भी विनर्स ये रहे हैं। ठीक है, इनको जीत लेगा। मेन आपके लिए यही है कि वीमेंस सिंगल किसने जीता और मेंस सिंगल्स किसने जीता। Which company has designed India's first regional rapid transit system? किस कंपनी ने भारत का पहला क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट सिस्टम डिजाइन किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है एल्स्टॉम। तो देखिए जो भारत का first regional rapid transit system है, इसके लिए जो ट्रेन सेट है, जो ट्रेन चलाई जाएंगी, तो उसको हाल ही में National Capital Region Transport Corporation NCRTC को हैंडओवर कर दिया गया है। कहाँ पर? गुजरात के सावली में। तो देखिए एल्स्टॉम इसने ये ट्रेन सेट बनाए हैं, इस कंपनी ने ट्रेन सेट बनाए हैं और इस इवेंट के दौरान जब इन्होंने NCRTC को ये हैंडओवर किए तब इसके जो MD हैं NCRTC के विनय कुमार सिंह ये भी मौजूद रहे। आपको जानना चाहिए कि मेक इन इंडिया के तहत 30 regional rapid transit system ultra modern trains को डिजाइन किया गया है हैदराबाद में और इनको जो मैन्युफैक्चर किया गया है ये गुजरात के सावली में किया गया है। ये फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा, आर आर टी सी। पूछ लेते हैं कि इसमें आर का मतलब क्या है, दूसरे आर का मतलब क्या है, पहले आर का मतलब क्या है, इस तरह से पूछ लिया जाता है। बाकी आपको जानना चाहिए जो ये रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम है तो इसके तहत जो ये ट्रेन बन रही हैं तो इनकी स्पीड इस तरह से डिजाइन की गई है कि 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड रहेगी और जो इसका रूट रहेगा दिल्ली टू मेरठ का 55 मिनट में ये कवर कर लेगा और हर 5 से 10 मिनट में ट्रेन अवेलेबल रहेगी। The Asian Games 2022 have been postponed to 2023 due to rising COVID-19 cases. The games were due to be held in Hangzhou, China in which month? COVID-19 के कारण 2022 एशियाई खेल को 2023 तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। ये खेल चीन के हांगझोउ में किस महीने में आयोजित होने वाले थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा सितंबर, सितंबर।
चलिए जानते हैं। तो एशियन गेम्स 2022 जो कि चाइना के हांगझोउ में सितंबर में होने वाले थे, इनको 2023 तक अब पोस्टपोन कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर इस शहर में कोविड नाइन्टीन के केसेस काफ़ी देखने के लिए मिल रहे हैं। तो ये अनाउंसमेंट की है ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया की, जो कि एशियन गेम्स के लिए गवर्निंग बॉडी है। और ये इन गेम्स, ये जो गेम्स हैं ये नाइनटीन्थ एडिशन होने वाला था, तो इसके लिए अब नई डेट्स अनाउंस करेगा। आपको बता दें ये 10 से 25 सितंबर के बीच गेम्स होने वाले थे। साथ ही आपको जाना चाहिए वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 जो कि 26 जुलाई से 27 जुलाई, अ, 26 जून से 27 जुलाई के बीच होने वाले थे चेंगदू चाइना में, इनको भी अब 2023 तक जो है पोस्टपोन कर दिया गया है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि जो ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया है इसका हेडक्वार्टर्स कुवैत सिटी कुवैत में है। Which state will provide free Wi-Fi facility for people within 50 meters of village secretariat? कौन सा राज्य ग्राम सचिवालय के 25 मीटर के दायरे में लोगों को मुफ्त वाईफाई सुविधा प्रदान करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, उत्तर प्रदेश। चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो उत्तर प्रदेश जो है राज्य के जो विलेजेस हैं तो उनमें 58,000 प्लेसेस पर फ्री वाईफाई फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा। तो देखिए वो सभी लोग जो ग्राम सचिवालय यानी कि विलेज सेक्रेटरीट बिल्डिंग के 50 मीटर्स के दायरे में रहते हैं उनको फ्री वाईफाई फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाएगी। बाकी आप जानते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में, कैपिटल लखनऊ है और गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं और चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ हैं। Rodrigo Chaves sworn in as president of which Central American country? Rodrigo Chaves ने किस मध्य अमेरिकी देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, कोस्टा रिका। तो देखिए ये जो रोड्रिगो है ये एक इकोनॉमिस्ट है और ये कोस्टा रिका के नई प्रेसिडेंट जो है अपॉइंट किए गए हैं 2022 से 2026 के लिए। कोस्टा रिका की बात करें तो कैपिटल सैन जोस है और करेंसी है कोस्टा रिकॉन कॉलन। तो ये देखिए ये तो है आपका नॉर्थ अमेरिका, ये है आपका, अ, साउथ अमेरिका और ये बीच में जो आप पट्टी देख रहे हैं ना इसे बोलते हैं सेंट्रल अमेरिका। तो ये सभी कंट्री जो आप देख रहे हैं ग्वाटेमाला, निकारागुआ, ये सभी जो है सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज हैं। और ये कोस्टा रिका की कैपिटल बहुत बार पूछी जाती है मैच द फॉलोइंग में या फिर और भी, एक तो कोस्टा रिका हो गया और एक पोर्टो रिको होगी। इन दोनों कंट्रीज की कैपिटल आपको पक्का याद रखनी है। Which of the following has become the fourth Indian group to acquire franchisee in UAE's T20 League? निम्नलिखित में से कौन संयुक्त अरब अमीरात की टी ट्वेंटी लीग में फ्रेंचाइजी हासिल करने वाला चौथा भारतीय समूह बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है, अडानी ग्रुप।
तो देखिए अडानी स्पोर्ट्स लाइन जो कि अडानी ग्रुप की एक सब्सिडरी है, इसने जो ये 6 मेंबर यूएई टी ट्वेंटी लीग होने वाली है, यहाँ पर एक फ्रेंचाइज लेने के राइट्स जो है एक्वायर कर लिए हैं। तो ये फोर्थ इंडियन ग्रुप बन गया जिसके, जिसके पास अब एक फ्रेंचाइजी रहेगी यहाँ पर यूएई टी ट्वेंटी लीग में। अ, क्रिकेट होने वाला है जैसे आईपीएल इसी तरह का आईपीएल स्टाइल में। इससे पहले रिलायंस इंडस्ट्रीज़, जीएमआर ग्रुप और कैप्री ग्लोबल, इन्होंने भी यहाँ पर फ्रेंचाइजी जो है अपनी ली हुई है। Which city hosted the Enterprise India National Choir Conclave 2022? किस शहर ने Enterprise India National Choir Conclave 2022 की मेजबानी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा कोयम्बटूर। चलिए जानते हैं। तो Union Minister for MSME Narayan Rane and Minister of State for MSME Bhanu Pratap Singh Verma, इन्होंने Enterprise India National Choir Conclave 2022 को इनॉग्रेट किया है अंडर आज़ादी का अमृत महोत्सव। और कहाँ पर किया गया? कोयम्बटूर, तमिलनाडु में। Who has been appointed as chairman of the board of directors of Indigo by Interglobe Aviation? Interglobe Aviation द्वारा इंडिगो के निदेशक मंडल अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है यहाँ पर वेंकटा रमनी सुमंतरन। चलिए जानते हैं, इंटरग्लोब एविएशन ने वेंकट रमनी सुमंत्रम को इंडिगो बोर्ड का चेयरमैन नियुक्त किया है और ये मेलेविती दामोदरम को सक्सीड करेंगे, दामोदरन को सक्सीड करेंगे। अच्छा, यहाँ पर आपको जानना चाहिए इंटरग्लोब एविएशन के बारे में, जो कि इंडिगो के नाम से अपना बिजनेस करता है। और इंडिगो आपको जानना चाहिए कि ये इंडियन लो कॉस्ट एयरलाइन है जिसका हेडक्वार्टर्स गुरुगांव, अ, गुरुग्राम हरियाणा में है। और ये अगर हम पैसेंजर्स की बात करें और फ्लीट साइज की बात करें तो इन दोनों ही क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो ये भारत की लार्जेस्ट एयरलाइन है। Which organization signed MOU with Ministry of Skill Development and Entrepreneurship to upskill its technical staff? किस संगठन ने तकनीकी कर्मचारियों के स्किल डेवलपमेंट के लिए कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा इसरो। तो देखिए इसरो में जो टेक्निकल स्टाफ है तो उनको कौशल प्रगा-, कौशल, अ, अ, जो है प्रोवाइड कराने के लिए, कौशल विकास के लिए, यानी कि उनको स्किल डेवलपमेंट के लिए, समझ रहे हैं आप बात, जो इसरो में जो टेक्निकल स्टाफ है उनमें स्किल डेवलपमेंट के लिए इसरो ने Ministry of Skill Development and Entrepreneurship के साथ एक एमओयू साइन किया है।
Who will head the panel set by the Supreme Court to monitor recovery from NSEL defaulters? NSEL डिफॉल्टरों से वसूली को मॉनिटर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित पैनल का नेतृत्व कौन करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है प्रदीप नंदराजोग। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट ने एक हाई लेवल कमेटी बनाई है और इसको हेड करेंगे रिटायर्ड बॉम्बे हाई कोर्ट जज प्रदीप नंदराजोग। और ये कमेटी किस लिए बनाई है? देखिए जो भी डिफ़ॉल्टर्स हैं जिन्होंने जिन जिन्हें नेशनल स्पोर्ट एक्सचेंज लिमिटेड का जो है पैसा वापस करना है, ठीक है, और नेशनल स्पोर्ट एक्सचेंज लिमिटेड को इसके लिए डिक्री भी मिल गई है, यानी कि कोर्ट का आदेश भी मिल गया है कि जो डिफ़ॉल्टर्स हैं वो अब वो जो है पैसा लौटाएं इसका, ठीक है। तो वो रिकवरी ठीक से चल रही है या नहीं चल रही है उससे संबंधित ये हाई लेवल कमेटी बनाई गई है। और आपको जानना चाहिए जो ऑर्डर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, अब ये कमेटी बनाई गई है तो ये ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 142 में जो सुप्रीम कोर्ट को पावर दी गई है उसके तहत ये ऑर्डर दिया गया है। आर्टिकल 142 में क्या है कि सुप्रीम कोर्ट लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव दोनों तरह की अथॉरिटी के तरह कार्य करता है और जो इसका आदेश होता है वो पूरे भारत में लागू रहता है, ठीक है। और किसी भी तरह की स्क्रूटनी आप सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की नहीं कर सकते। ये अगर पैराग्राफ में इसमें ना इंसर्ट करता तब भी आपका काम इससे चल जाता, पर ये मैंने इसलिए किया है जो बच्चे हैं, जो स्टेट पीसीएस वाले भी कई एस्पिरेंट्स हैं जो देखते हैं हमारे Current Affairs, या फिर एसएससी वाले भी हैं, तो आर्टिकल 142 के बारे में पूछ लेते हैं कभी कभी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आर्टिकल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, इसको आप खुद से भी पढ़िएगा। तो छप्पन सौ करोड़ रुपए का जो है पैसा यहाँ पर एनएसईएल का जो है फंसा हुआ है, तो उसी की रिकवरी से संबंधित ये कमेटी बनाई गई है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट से संबंधित एक और खबर है, वो भी मैंने यहीं पर ही ऐड कर दी है। Guwahati high court chief justice Sudhanshu Dhulia और गुजरात हाई कोर्ट जज जमशेद बी पारदीवाला, इन दोनों ने ही सुप्रीम कोर्ट जज के रूप में जो है शपथ ली है। और इसी के साथ सुप्रीम कोर्ट अपनी फुल स्ट्रेंथ यानी कि चौंतीस जजेस की स्ट्रेंथ पर पहुंच गया है, तैंतीस plus one, one chief justice of India और तैंतीस जजेस। Times Higher Education Impact Rankings 2022 topped by which institution? Times Higher Education Impact Ranking 2022 में कौन सा संस्थान शीर्ष पर है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी। तो देखिए टाइम्स हायर एजुकेशन जो कि द वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स को पब्लिश करता है, तो इसने अपना 2022 का इम्पैक्ट रैंकिंग इसको रिलीज कर दिया है। इसमें 1524 यूनिवर्सिटीज़ को जो है शामिल किया गया 110 कंट्रीज़ या फिर रीजन्स से, और यूनाइटेड नेशंस के जो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उन पर किस तरह से यूनिवर्सिटीज़ खरा उतर रही हैं उसके हिसाब से यहाँ पर रैंक दी गई है। तो आपको जानना चाहिए ऑस्ट्रेलिया की जो वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी है इस इसने टॉप पोजीशन यहाँ पर हासिल की है ओवरऑल, और सेकंड पोजीशन पर एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी यूनाइटेड स्टेट्स ये सेकंड पोजीशन पर है और कनाडा की वेस्टर्न यूनिवर्सिटी थर्ड पोजीशन पर है। बात करते हैं भारत की, तो टॉप 100 में भारत की दो यूनिवर्सिटीज़ ने जगह पाई है, जिनमें कि अमृता विश्वा विद्यापीठम इसने 41 रैंक है और लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी इसकी रैंक 74 है। अगर टॉप 300 यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो उसमें 8 यूनिवर्सिटीज़ भारत से हैं और अगर ओवरऑल बात करें जो जितने भी यूनिवर्सिटीज़ में लाई हैं उसमें 64 इंडियन यूनिवर्सिटीज़ को जगह मिली है। The impact ranking 2022 include around 64 Indian universities, making India the fourth most well represented country in the ranking. इसका मतलब क्या हुआ, जो रैंकिंग है, है ना, कोई देश होगा, मान लीजिए यूनाइटेड स्टेट्स से सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ ने जगह पाई है वहाँ से, ठीक है, तो इस हिसाब से भारत जो है फोर्थ पोजीशन पर है। मतलब भारत की जो जो भारत से सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ को जो है इसमें शामिल किया गया लिस्ट में, तो इस हिसाब से भारत जो है फोर्थ पोजीशन पर है। National technology day is celebrated on which day? राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 11 मई को। महत्वपूर्ण है ये भी आपके लिए। तो देखिए हर साल हम 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाते हैं। आपको बता दें फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जो रहे हमारे, तो इन्होंने 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाना डिक्लेयर किया था और सबसे पहले हमने ये 11 मई 1999 को टेक्नोलॉजी डे मनाया था। इसका थीम 2022 का रहेगा integrated approach in science and technology for sustainable future. महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। आपको जानना चाहिए क्यों मनाते हैं हम 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे, क्योंकि 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को भारत ने 3 न्यूक्लियर टेस्ट जो है कंडक्ट किए थे। इंडियन आर्मी का जो पोखरण टेस्ट रेंज है राजस्थान, यहाँ पर ऑपरेशन शक्ति इसका नाम दिया गया था। और दो दिन बाद यानी कि 13 मई को जो है दो और टेस्ट, न्यूक्लियर टेस्ट यहाँ पर किए गए थे। और 11 मई को ही जो फर्स्ट इंडिजिनस एयरक्राफ्ट है हंसा 3, इसको भी टेस्ट किया गया था। और इसके अलावा 11 मई को ही त्रिशूल जो कि सरफेस टू एयर मिसाइल है, इसकी भी जो है सक्सेसफुल टेस्ट फायरिंग की गई थी। तो इसलिए हम इसलिए 11 मई जो है टेक्नोलॉजी की दृष्टि से देखें तो काफ़ी महत्वपूर्ण डे है।
What is the theme for International Nurses Day 2022? अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 2022 जो कि 22 मई को मनाया जा रहा है, इसका विषय क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, nurses a voice to lead, invest in nursing and respect rights to secure global health. हम सभी जानते हैं इंटरनेशनल नर्सेस डे ये 12 मई को मनाया जाता है क्योंकि 12 मई को जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल रही इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है। आपको जानना चाहिए फ्लोरेंस नाइटिंगेल ये इंग्लिश सोशल रिफॉर्मर रही, स्टैटिस्टिशियन भी रही और इन्हें फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग के नाम से जाना जाता है। 2022 में इंटरनेशनल नर्सेस डे का जो थीम है वो है nurses a voice to lead, invest in nursing and respect rights to secure global health.
Home Minister Amit Shah inaugurated 3 floating border outpost on which border area? गृह मंत्री अमित शाह ने किस सीमा क्षेत्र पर 3 फ्लोटिंग बॉर्डर आउटपोस्ट जहाज़ों का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, इंडो बांग्लादेश। तो देखिए, होम मिनिस्टर अमित शाह ने जो सुंदरबन के एरिया हैं, जो इनएक्सेसिबल एरियाज हैं, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए 3 फ्लोटिंग बॉर्डर आउटपोस्ट जो है इंडो बांग्लादेश बॉर्डर पर इनॉग्रेट किए हैं। इन फ्लोटिंग बॉर्डर आउटपोस्ट का नाम है सतलुज, कावेरी और नर्मदा। इनको कोच शिपयार्ड द्वारा बिल्ड किया गया है। साथ ही इन्होंने जो बांग्लादेश बॉर्डर एरिया है वेस्ट बंगाल में, यहाँ पर एक फ्लोटिंग बोट एम्बुलेंस को भी हरी झंडी दिखाई है। साथ ही मैत्री संग्रहालय यानी कि फ्रेंडशिप म्यूजियम की भी आधारशिला रखी है। Pulitzer Prize 2022 winner Danish Siddiqui was killed while covering a clash between which forces? पूछ रहे हैं कि पुलित्जर प्राइज 2022 विजेता दानिश सिद्दीकी किन फोर्सेस के बीच संघर्ष को कवर करते हुए मारे गए थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, Afghan security forces and Taliban forces. चलिए जानते हैं तो दानिश सिद्दीकी और इनके जो कलीग्स रहे अदनान अबीदी, सना इरशाद मेटू और अमित तवे, ये सभी रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी से हैं। इन्हें पुलित्जर प्राइज दिया गया है। किस लिए? For images of Covid toll in India. तो भारत में जो कोविड्स की वजह से जो मृत्यु हुई थी तो उनकी इमेजेस इन्होंने ली थी, तो उसी के लिए इन्हें पुलित्जर प्राइज दिया गया है। आपको बता दें कि दानिश सिद्दीकी ये भारत में रॉयटर्स के चीफ फोटोग्राफर थे। 2021 में ये अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस और तालिबान फोर्सेस के बीच में जो क्लैशेस चल रहे थे, जो युद्ध टाइप चल रहा था, तो उसी को कवरेज करते हुए मारे गए थे। ये दूसरी बार है जब सिद्दीकी को पुलित्जर प्राइज मिला है। इससे पहले 2018 में रोहिंग्या क्राइसिस की कवरेज के लिए भी इन्हें पुलित्जर प्राइज से सम्मानित किया गया था। आपको जानना चाहिए कि पुलित्जर प्राइज़ की एक कैटेगरी ये भी होती है कि पब्लिक सर्विस जर्नलिज्म, तो ये प्राइज़ मिला है वॉशिंगटन पोस्ट को इस कैटेगरी के लिए, पब्लिक सर्विस जर्नलिज्म के लिए। और क्यों मिला है? क्योंकि जो यूएस कैपिटल पर आपने देखा होगा ट्रंप के टाइम पर जो कई लोगों ने जो है एकदम धावा बोल दिया था, वहाँ पर चढ़ गए थे सब, तो उसी कवरेज के लिए वॉशिंगटन पोस्ट को ये मिला है पब्लिक सर्विस जर्नलिज्म कैटेगरी में। आपको जानना चाहिए पुलित्जर प्राइज़ ये जोसेफ पुलित्जर जो कि हंगेरियन अमेरिकन जर्नलिस्ट हैं, जर्नलिस्ट रहे और न्यूज़पेपर पब्लिशर रहे, तो इनके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया था। इन्होंने कोलंबिया यूनिवर्सिटी में अपनी जो है जो मनी छोड़ी थी उसी को यहाँ पर अवार्ड किया जाता है।
1911 में इनकी डेथ हुई थी और ये जो प्राइज़ है ये सबसे पहले 1917 में अवार्ड किया गया था, अवार्डेड किया गया था, यानी कि दिया गया था। आपको बता दें 22 पुलित्जर कैटेगरीज हैं, जो 21 कैटेगरीज हैं उनमें तो विनर्स को पंद्रह हज़ार, फिफ्टीन थाउजेंड यूएस डॉलर का कैश अवार्ड और सर्टिफिकेट दिया जाता है। बाकी जो एक कैटेगरी है जो कि पब्लिक सर्विस कैटेगरी है, जो कि हमने अभी पढ़ा पीछे वॉशिंगटन पोस्ट, ठीक है, उसमें केवल एक गोल्ड मेडल दिया जाता है, only one awarded a gold medal उसमें दिया जाता है और ये किसी न्यूज़पेपर को दिया जाता है, ना कि किसी इंडिविजुअल पर्सन को। The fifteenth session of the Conference of the Parties to the UN Convention to Combat Desertification यानी कि UNCCD COP fifteen is being hosted in which country? पूछा है कि संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण रोकथाम अभिसमय के दल सम्मेलन के पंद्रहवें सत्र की मेजबानी किस देश में की जा रही है। ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, कोटे डिवोर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जानेंगे इसके बारे में। तो देखिए कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज यानी कि COP to the United Nation Convention to Combat Desertification यानी कि यूएनसीसीडी, तो इसका जो फिफ्टींथ सेशन है, पंद्रहवा जो इसका सेशन है, ये अबिजान कोट डिवोर इस कंट्री में जो है आयोजित किया जा रहा है। और भारत के जो environment forest and climate change minister हैं भूपेंद्र यादव, ये भारतीय डेलीगेशन को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आपको जानना चाहिए जो ये यूएनसीसीडी का जो फोर्टीन्थ सेशन रहा ये 2019 में न्यू दिल्ली में ही हुआ था। अच्छा, ये जो फिफ्टीन सेशन है इसका थीम क्या रहेगा? Land life legacy from scarcity to prosperity. आपको जानना चाहिए यूएनसीसीडी के बारे में, UN Convention to Combat Desertification के बारे में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे को हुई थी और ये Global Land Outlook report publish करता है। इसका परमानेंट सेक्रेटेरिएट जो है ये बॉन जर्मनी में है। Operation Dudhi is related to which of the following? Operation Dudhi निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, असम राइफल्स। चलिए जानते हैं इसके बारे में, हाल ही में ये क्यों न्यूज में रहा। तो देखिए असम राइफल्स ने जो है ऑपरेशन दुधी के दौरान जो भी इनके सोल्जर्स रहे उनमें से जो सर्वाइविंग सोल्जर्स हैं, जो अभी भी जिंदा हैं, तो उनको फेलिसिटेट किया है, यानी कि उनको सम्मानित किया है, क्योंकि उन्होंने जो बहादुरी का काम किया था तीस साल पहले, उसी को यहाँ पर रिकॉग्नाइज फिर से किया जा रहा है। ऑपरेशन दुधी के बारे में जानेंगे तो देखिए तीन मई उन्नीस सौ इक्यानवे को ये ऑपरेशन कंडक्ट किया गया था असम राइफल्स द्वारा, जिसमें इन्होंने जम्मू एंड कश्मीर में बहत्तर मिलिटेंट्स को एक ही बारी में जो है निपटा दिया था।
आपको जानना चाहिए इंडियन आर्मी की ओल्डेस्ट ब्रांच है असम राइफल्स और 1835 में इसको रेस किया गया था। तब इसका नाम था कचर लेवी के नाम से इसको जाना जाता था। फिर जो है उसके बाद इसका नाम असम राइफल्स कर दिया गया था। इसका हेडक्वार्टर शिलोंग मेघालय में है और लेफ्टिनेंट जनरल प्रदीप चंद्रन नायर इसके डायरेक्टर जनरल हैं, डीजी हैं। Health authorities in the United Kingdom have confirmed a case of monkeypox. The first human case of this disease was recorded in 1970 in which country? United Kingdom में स्वास्थ्य अधिकारियों ने मंकी पॉक्स के एक मामले की पुष्टि की है। इस रोग का पहला मानव मामला 1970 में किस देश में दर्ज किया गया था? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, Democratic Republic of the Congo. तो ये देख सकते हैं आप, इस तरह का इसमें जो है ये नोट्स टाइप के बन जाते हैं, जैसे जो पॉक्स डिजीज़ होती है, स्मॉल पॉक्स वगैरह है ना, तो उसी तरह का यहाँ पर ये नोट्स लिम्स बन जाते हैं। चलिए जानेंगे इसके बारे में। तो देखिए यूनाइटेड किंगडम में जो हेल्थ अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने अपने यहाँ एक पर्सन में मंकी पॉक्स का जो केस है वो कंफर्म किया है और वो व्यक्ति हाल ही में नाइजीरिया से जो है ट्रैवल किया है। आपको जानना चाहिए मंकी पॉक्स एक रेयर डिजीज़ है जो कि मंकी पॉक्स वायरस के वायरस के इन्फेक्शन द्वारा होती है और ये जो मंकी पॉक्स वायरस है ये ऑर्थोपॉक्स वायरस जीनस से बिलोंग करता है जो कि पॉक्स वेरेडी फैमिली से आता है। मंकी पॉक्स एक जूनोसिस है, ये आपको जानना चाहिए। जूनोसिस का मतलब क्या होता है? ऐसी डिजीज़ जो इन्फेक्टेड एनिमल से ह्यूमन में ट्रांसफ़र या ट्रांसमिट हो जाती है उसको बोलते हैं जूनोसिस। कभी-कभी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी इस तरह के शब्द पूछ ले जाते हैं। बाकी आपको जानना चाहिए मंकी पॉक्स ये सबसे पहले जो रिसर्च के लिए मंकीज रखे रहते हैं ना, उनमें पाया गया था उन्नीस सौ अट्ठावन में, 1958 में। और इसका पहला ह्यूमन केस यानी कि मानव में इसका जो पहला केस है वो 1970 में Democratic Republic of the Congo इस कंट्री में पाया गया था। अच्छा, इसमें फीवर, हेडेक, मसल एक और बैक एक और एग्जॉस्शन ये सभी इसके जो है सिम्टम्स होते हैं। और लिम्फ नोड्स बन जाते हैं जैसे कि मैंने आपको दिखाया है ना, सूजे सूजे से गोल गोल से। अच्छा, और साथ ही आपको जानना चाहिए इसके लिए कोई भी सेफ ट्रीटमेंट नहीं है, है ना, ये भी आपको जानना चाहिए। थ्री डे स्वास्थ्य चिंतन शिविर कंक्लूडेड इन विच स्टेट? तीन दिवसीय स्वास्थ्य चिंतन शिविर किस राज्य में संपन्न हुआ? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा गुजरात। तो देखिए Union Minister of Health and Family Welfare doctor Mansukh Mandaviya, इन्होंने स्वास्थ्य चिंतन शिविर जो कि केवड़िया गुजरात में हुआ है इसके कंक्लूडिंग सेशन को एड्रेस किया है। अच्छा, यही मैं न्यूज़ पूरी पीआईबी में जब देख रहा था तो उसमें मेरे को दो चीज़ें और काम की लगी जो आपको जानना चाहिए। एक तो आभा, आभा की फुल फॉर्म आपको जाननी चाहिए, आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट।
ठीक है, ये पूछ ली जाती है आभा। और दूसरी बात यह है कि TB patient village adoption scheme का भी इसमें जिक्र किया गया, जिसका, जिसके कारण, जिसकी वजह से जो भारत जो है टीबी फ्री जो है 2025 में बन जाए, उसमें ये स्कीम कंट्रीब्यूट करेगी। तो दोनों चीज़ें आप याद रखिएगा, एक तो आभा और एक ये TB free India by 2025। Which edition of the International Conference on Disaster Resilient Infrastructure ICDRI held recently? हाल ही में डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा फोर्थ। तो देखिए, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने International Conference on Disaster Resilient Infrastructure ICDRI इसका फोर्थ जो एडिशन है उसको एड्रेस किया है, संबोधित किया है। आपको बता दें ICDRI का ये fourth session United States government के साथ पार्टनरशिप में ऑर्गेनाइज किया गया है। अच्छा, जो ये ICDRI है, ये जो सेशन होता है, ये Coalition for Disaster Resilient Infrastructure CDRI की एक एनुअल कॉन्फ्रेंस है। आपको जानना चाहिए जो ये CDRI है इसका सेक्रेटरीट न्यू दिल्ली इंडिया में है। 30 नेशंस और 8 ऑर्गेनाइजेशंस इसके मेंबर्स हैं। 2018 और 19 का जो सेशन रहा वो न्यू दिल्ली इंडिया में ही रहा था और 2021 का जो सेशन रहा वो वर्चुअली होस्ट किया गया था। Which bank tied up with Santander Bank for India UK business ease? Bharat UK व्यापार को आसान बनाने के लिए किस बैंक ने सेंटेंडर बैंक के साथ समझौता किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा ICICI बैंक। जानेंगे इस बारे में तो देखिए, भारत और यूके दोनों ही कंट्रीज़ में जो बिजनेसेस ऑपरेट कर रहे हैं तो उनके लिए बैंकिंग आसान बनाने के लिए ICICI बैंक ने यूनाइटेड किंगडम का जो सेंटेंडर बैंक है इसके साथ टाई अप किया है। तो इसके तहत जो यूके कॉरपोरेट्स हैं जो भारत में ऑपरेट कर रहे हैं, ICICI बैंक उनको जो है बैंकिंग सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराएगा ट्रेड में, क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स में, सप्लाई चेन में, ट्रेजरी सॉल्यूशंस में और रिटेल बैंकिंग में। और सेम काम यूके प्रोवाइड कराएगा जो भारतीय कॉरपोरेट्स यूके में कार्य कर रहे हैं। बाकी ICICI बैंक के बारे में आप जानते हैं, MD and CEO Sandeep Bakshi हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, टैगलाइन है हम हैं ना ख्याल आपका। बाकी हाल ही में हमने ये भी पढ़ा था कि ICICI बैंक ने एक MOU साइन किया है जिसके तहत ये GIFT special economic zone SEZ इसको प्रमोट करेगा। The Reserve Bank of India has imposed a monetary penalty of rupees 58 lakh on Mumbai based Abhyudaya Cooperative Bank. भारतीय रिजर्व बैंक ने मुंबई स्थित अभ्युदय सहकारी बैंक पर अट्ठावन लाख रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है। तो ये जुर्माना लगा है मुंबई बेस्ड, ये याद रखिएगा मुंबई में है ये अभ्युदय कोऑपरेटिव बैंक, इस पर लगाया अट्ठावन लाख का जुर्माना, क्योंकि placement of deposits with other banks और monitoring and reporting mechanism of frauds, तो इस तरह की इस पर जो आरबीआई की डायरेक्शंस हैं उनको, उनको उनका पालन नहीं किया गया है इस कोऑपरेटिव बैंक के द्वारा।
Which bank launched digital platform for co-lending MSME, retail other loans in partnership with NBFCs? किस बैंक ने NBFCs के साथ साझेदारी में MSME, खुदरा और अन्य ऋणों को सह उधार देने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सही आंसर होगा option B, Bank of Baroda. तो देखिए, बैंक ऑफ बड़ौदा ने NBFCs यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज के साथ मिलकर जो है एक को लेंडिंग एग्रीमेंट साइन किया है, जिसके तहत जो MSMEs हैं उनको ये लोन प्रोवाइड कराएगा। तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने कम से कम 10 NBFCs के साथ पार्टनरशिप की है, जिसके तहत ये अगले दो साल में अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म के थ्रू दस हज़ार करोड़ रुपए तक की को लेंडिंग जो है प्रोवाइड कराएगा MSMEs को। बाकी बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में आप जानते हैं, MD and CEO Sanjeev Chadha है, हेडक्वार्टर्स वडोदरा में है और टैगलाइन है इंडियाज़ इंटरनेशनल बैंक। हाल ही हमने ये जाना था कि Union Bank Union Bank of India की जो स्टेक है इंडिया फर्स्ट लाइफ में, ये 21% स्टेक जो है बैंक ऑफ बड़ौदा ने एक्वायर कर लिया है सात सौ छिहत्तर करोड़ रुपीस में। Which bank launched lead engagement app? किस बैंक ने लीड इंगेजमेंट ऐप लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, बैंक ऑफ महाराष्ट्र। तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने कस्टमर इंगेजमेंट को इम्प्रूव करने के लिए महाबैंक लीड्स एप्लीकेशन इसको लॉन्च किया है, जिसके तहत कई सारे लोन प्रोडक्ट्स जो हैं डायरेक्ट सेल कर सकता है बैंक ऑफ बड़ौदा। बाकी इसने digital Mahabank Kisan credit card facility launch की है और साथ ही इसने virtual visiting card V card भी जो है इंट्रोड्यूस किया है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के बारे में आपको जानना चाहिए, सी ओ ए एस राजीव हैं, हेडक्वार्टर्स पुणे महाराष्ट्र में है, टैगलाइन है वन फैमिली वन बैंक। हाल ही हमने पढ़ा था कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने फिनटेक इंगेजमेंट के लिए एनपीसीआई के साथ हाथ मिलाया है। Four ships of the Indian Navy's first training squadron reached which port city for overseas deployment? भारतीय नौसेना के पहले प्रशिक्षण स्क्वाड्रन के चार शिप विदेशी तैनाती के लिए किस बंदरगाह पर पहुंचे हैं, किस बंदरगाह शहर पहुंचे हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा जेदा। चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए, इंडियन नेवी की जो फर्स्ट ट्रेनिंग स्क्वाड्रन है इसकी फोर शिप्स जिनके नाम है I N S Tir, Indian coast guard ship Sarathi, I N S Tarangini और I N S Sujata. तो ये सऊदी अरब की जो पोर्ट सिटी है जेदा, यहाँ पर पहुंचे हैं ओवरसीज डिप्लॉयमेंट के लिए। आपको जानना चाहिए जेदा ये एक पोर्ट सिटी है जो कि रेड सी के कोस्ट पर लोकेटेड है, between Suez Canal and Gulf of Aden. बाकी आपको ये भी जानना चाहिए I N S Kolkata ये जिबूती कंट्री जो है इसने विजिट किया है as part of the anti piracy patrol.
Researchers at which institution have developed customizable 3D printed gloves to help physiotherapy for stroke victims? Stroke पीड़ितों के लिए फिजियोथेरेपी में मदद करने के लिए किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने अनुकूलन योग्य थ्री डी प्रिंटेड दस्ताने विकसित किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा आईआईएससी बेंगलोर। तो देखिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस यानी कि आईआईएससी बेंगलोर का जो डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स है, तो यहाँ के रिसर्चर्स ने जो स्ट्रोक विक्टिम्स हैं, जिन्हें स्ट्रोक पड़ जाता है या फिर जिनकी फिजिकल इंजरीज हो जाती है, इस तरह के जो पेशेंट्स हैं उनकी सहायता के लिए एक डिवाइस, वियरेबल डिवाइस लॉन्च की है, जिसके तहत जो पेशेंट है उनके जो लिम्ब है यानी कि हाथ पैर हैं और जो फिंगर हैं उनकी मूवमेंट्स को जो है, जो है उनकी मूवमेंट्स को पता किया जा सकता है, है ना, उनका आभास किया जा सकता है। तो किस किस तरह की डिवाइस है? यह है थ्री डी प्रिंटेड ग्लव्स। तो जो फिजियोथेरेपिस्ट हैं उनके लिए कभी-कभी टफ रह जाता है कि जो लिम्स हैं, जो फिंगर मूवमेंट्स हैं, क्या वो मूवमेंट कर रहे हैं, फिंगर में कोई मूवमेंट देखी जा रही है या फिर जो लिम्स हैं, हाथ पैर हैं, उनमें कोई मूवमेंट देखी जा रही है, तो वो ईजी हो सके उनके लिए, उस, उसको आभास करना जो है आसान हो सके, इसीलिए आईआईएससी बेंगलोर ने ये थ्री डी प्रिंटेड ग्लव्स विकसित किए हैं। Who has been appointed as the CEO and MD of Air India? Air India के सीईओ और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा कैम्बेल विल्सन। तो कैम्बेल विल्सन ये एयर इंडिया के सीईओ और एमडी नियुक्त किए गए हैं। इससे पहले ये जो सिंगापुर की एयरलाइन है, इसकी जो लो कॉस्ट सब्सिडरी है स्कूट, इसके सीईओ रह चुके हैं। आपको ये भी जानना चाहिए, इनसे पहले टाटा ग्रुप ने टर्किश एयरलाइंस के जो चेयरमैन हैं इल्कर आईसी, इनको जो है सीईओ और एमडी बनाया था एयर इंडिया का, लेकिन इन्होंने इस प्रस्ताव को जो है रिजेक्ट कर दिया था, इस ऑफर को जो है रिजेक्ट कर दिया था, डिनाई कर दिया था। तो अब कौन होंगे एयर इंडिया के सीईओ और MD? Campbell Wilson. Who has been appointed as next chief election commissioner? अगले मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा राजीव कुमार। तो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 324 की क्लॉज 2 के तहत राष्ट्रपति द्वारा राजीव कुमार को चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त किया गया है और 15 मई 2022 से ये अपना ऑफिस जो है टेक ओवर करेंगे। आपको जानना चाहिए फिलहाल जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं ये सुशील चंद्र हैं, जो कि अब रिटायर होने वाले हैं।
थोड़ा सा हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में जानेंगे। ये एक ऑटोनॉमस कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है जो कि यूनियन और स्टेट के जो इलेक्शन प्रोसेस है उनको एडमिनिस्टर करता है। इसके द्वारा लोकसभा, राज्यसभा, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज और president office and vice president office, इसके जो इलेक्शंस होते हैं उनको एडमिनिस्टर किया जाता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी। आपको बता दें, शुरुआत में ये केवल एक सिंगल मेंबर बॉडी थी, केवल एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर हुआ करता था, लेकिन आज के टाइम में यहाँ पर एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर है और दो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बार यदि हम बात करें तो टू एडिशनल कमिश्नर्स यहाँ पर 16 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी नाइनटीन एट्टी नाइन को अपॉइंट किए गए थे, लेकिन इनका टेन्योर काफ़ी छोटा था। फर्स्ट जनवरी 1990 तक ये टू एडिशनल कमिश्नर्स रहे। उसके बाद फिर से ये सिंगल मेंबर बॉडी बन गई। उसके बाद फर्स्ट अक्टूबर 1993 को टू एडिशनल इलेक्शन कमिश्नर्स फिर से अपॉइंट किए गए और उसके बाद से अब ये मल्टी मेंबर जो है कमीशन है। ठीक है, ये आपको जानना चाहिए। अच्छा, और इसमें जितने भी इलेक्शन कमिश्नर है ना, इनका सबका इक्वल से होता है। इक्वल से का मतलब क्या है, सबकी बात का जो वेटेज है वो बराबर होता है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर्स इनको अपॉइंट करते हैं। इनका जो कार्यकाल है ये सिक्स इयर्स या फिर पैंसठ साल की उम्र तक होता है, दोनों में से जो भी पहले हो। या अगर पहले छः साल कार्यकाल के हो रहे हैं तो ये रिटायर हो जाएंगे, लेकिन अगर पहले इनकी एज जो है सिक्सटी फाइव ईयर्स हो गई है लेकिन इनका जो कार्यकाल है वो तीन साल तक का ही हुआ है, तब भी ये रिटायर हो जाएंगे, दोनों में से पहले जो भी हुआ हो। आपको बता दें जो सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं उनकी जो सैलरी है, उनका जो स्टेटस है, तो उसी लेवल का स्टेटस इनका होता है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को केवल पार्लियामेंट द्वारा इम्पीचमेंट के थ्रू ही हटाया जा सकता है। साथ ही आपको जानना चाहिए आर्टिकल 324 ये इलेक्शन कमीशन से संबंधित है। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको जानना चाहिए सुकुमार सेन जी के बारे में। ये इंडियन सिविल सर्वेंट रहे जो कि first chief election commissioner of India रहे हैं। इन्हीं की लीडरशिप में भारत के जो फर्स्ट टू जनरल इलेक्शंस रहे, एक तो 1951 से 952 और दूसरा 1957, ये दोनों ही जो जनरल इलेक्शंस रहे ये इन्हीं की लीडरशिप में हुए हैं। महत्वपूर्ण पॉइंट आपके लिए ये है कि ये जो है सूडान के भी फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं। एक बार एक राज्य के पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत के जो पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर है सुकुमार सेन, ये और किस देश के फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं। तो इस पॉइंट को आप नोट डाउन जरूर कीजिएगा।
Which country elected as the new chair of the Association of Asian Election Authorities AAEA for 2022-2024? 2022 से 2024 के लिए Association of Asian Election Authorities के नए अध्यक्ष के रूप में किस देश को चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा इंडिया। तो देखिए भारत को यूनानिमसली यानी कि बिना किसी आपत्ति के सर्व, अ, सभी की सहमति से Association of Asia Election Authorities double A E A इसका न्यू चेयर यानी कि इसका अध्यक्ष जो है चुना गया है 2022 से 2024 टर्म के लिए। फिलहाल इसके जो अध्यक्ष है ये मनीला है, मनीला जो, अ, शहर है, ठीक है, वो है। अच्छा, आपको जानना चाहिए कि अब इसमें नए मेंबर भी ऐड हुए हैं, Russia, Uzbekistan, Sri Lanka, Maldives, Taiwan and Philippines. Association of Asian Election Authorities double A E A इसको 1998 में स्टैब्लिश किया गया था और फिलहाल 20 एशियन कंट्रीज इसके मेंबर हैं। Centre of Excellence for Khadi inaugurated at which campus of National Institute of Fashion Technology NIFT? Khadi के लिए उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन राष्ट्रीय फैशन प्रौद्योगिकी संस्थान के किस परिसर में हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा NIFT new Delhi. तो देखिए, तो देखिए जो नारायण राणे हैं, इन्होंने Centre of Excellence for Khadi इसको National Institute of Fashion Technology NIFT का जो दिल्ली कैंपस है यहाँ पर इनोग्रेट किया है। और ये जो आपका सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है ये Khadi and Village Industries Commission KVIC के साथ मिलकर NIFT ने स्टार्ट किया है। तो इसके तहत जो खादी है उसकी जो क्वालिटी स्टैंडर्ड है उसको अच्छा करने में मदद मिलेगी, एक अच्छा मार्केट उसको प्रोवाइड कराया जाएगा। Ministry of Agriculture and Farmers Welfare signed MOU with which agency for strategic partnership on agriculture? कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने कृषि पर रणनीतिक साझेदारी के लिए किस एजेंसी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा यूएनडीपी। तो Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Government of India इसने यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी कि यूएनडीपी के साथ एक एमओयू साइन किया है, जिसके तहत जो यूएनडीपी है ये भारत सरकार की प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना स्कीम और Kisan Credit Card Modified Interest Subvention Scheme, इन दोनों ही स्कीम को टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड कराएगा। बाकी आपको यूएनडीपी के बारे में जानना चाहिए कि हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में है। इसकी स्थापना 1966 में हुई थी और इसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं अशीम स्टेनर।
Skill India International Centre to be set up in which city to prepare skilled workforce for global markets. वैश्विक बाजारों के लिए कुशल कार्यबल तैयार करने के लिए किस शहर में स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर स्थापित किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा वाराणसी। तो देखिए एक एमओयू साइन किया गया है एनएसडीसी इंटरनेशनल और हिंदुस्तान पोर्ट्स प्राइवेट लिमिटेड के बीच में, जिसके तहत वाराणसी में स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर को डेवलप किया जाएगा। तो इसके तहत जो इंडियन यूथ है वो ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट में अपनी अपॉर्चुनिटीज़ जो है तलाश सकते हैं। India's first biogas powered EV charging station inaugurated in which city? Bharat के पहले बायोगैस संचालित ईवी चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किस शहर में हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा मुंबई। तो देखिए महाराष्ट्र के minister of environment and tourism Aditya Thackeray, इन्होंने इंडिया के first ever biogas powered fast electric vehicle charging station को मुंबई में इनॉग्रेट किया है। आपको जानना चाहिए ये जो फास्ट चार्जिंग स्टेशन है इसको बृहन मुंबई म्युनिसिपल कॉरपोरेशन और एरो केयर क्लीन एनर्जी इन दोनों ने मिलकर डेवलप किया है। यहाँ आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Which of the following has become the first Indian firm to ever clock an annual revenue of more than a whopping 100 billion US dollar? निम्नलिखित में से कौन 100 अरब डॉलर से अधिक का वार्षिक राजस्व हासिल करने वाली पहली भारतीय फर्म बन गई है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। तो देखिए फिस्कल ईयर 2022 के में जो है रिलायंस इंडस्ट्रीज ने जो अपना रेवेन्यू है वो 100 बिलियन यूएस डॉलर क्रॉस कर लिया है और ये 100 बिलियन यूएस डॉलर का आंकड़ा पार करने वाली ये पहली कंपनी बन गई है। तो यहाँ पर जो मार्च में जो क्वार्टर एंड हुआ है उसमें यहाँ नेट प्रॉफिट देखने को मिला है साढ़े बाईस प्रतिशत का जो है राइज देखने को मिला है इसके नेट प्रॉफिट में। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में आप जानते हैं, इसकी स्थापना 1973 में हुई थी, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है और इसके सीईओ हैं Mukesh Ambani. Three oil marketing companies signed tripartite agreement for ethanol plants, which one of the following is not among them? तीन तेल विपणन कंपनियों ने एथेनॉल संयंत्रों के लिए त्रिपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, निम्नलिखित में से कौन उनमें से एक नहीं है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा एस आर ऑयल। चलिए जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। तो तीन oil marketing companies Bharat petroleum corporation limited यानी कि BPCL, Indian oil corporation limited IOCL और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड HPCL, इन तीनों ने ही जो भारत में अपकमिंग एथेनॉल प्लांट्स हैं तो उनके लिए एक long term purchase agreement LTPA इसको साइन किया है। आपको जानना चाहिए कि State Bank of India, Indian Overseas Bank और इंडियन बैंक, ये तीन बैंक भी इस एग्रीमेंट में शामिल हैं।
एथेनॉल के बारे में आपको ये जानना चाहिए कि एथेनॉल को यदि हम पेट्रोल में ब्लेंड करते हैं तो इससे न केवल एनवायरनमेंट जो है क्लीनर होता है, बल्कि जो कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन है वो भी 38% तक कम हो जाता है। Who launched NITI Aayog experience studio on drones? Drone पर नीति आयोग के एक्सपीरियंस स्टूडियो का शुभारंभ या उद्घाटन किसने किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा ज्योतिरादित्य सिंधिया। तो union minister of civil aviation Jyotiraditya Scindia, इन्होंने नीति आयोग का एक्सपीरियंस स्टूडियो ऑन ड्रोन्स इसको लॉन्च किया है। आपको जानना चाहिए नीति आयोग ने हाल ही में अमेजॉन वेब सर्विसेज और इंटेल के साथ क्लाउड इनोवेशन सेंटर को स्थापित किया था, जिसके तहत जो आपकी फ्रंटियर टेक्नोलॉजीज हैं जैसे artificial intelligence, machine learning, internet of things, augmented reality and virtual reality, blockchain, robotics, ठीक है, इन सभी के बारे में जानने के लिए मिलता है। India's first digital autism support network setup by which of the following? Bharat का पहला डिजिटल ऑटिज्म सपोर्ट नेटवर्क निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्थापित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा Tata power community development trust. चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो Tata power community development trust TPCDT, इसने centre for autism and other disabilities rehabilitation research and education इसके साथ मिलकर इंडिया का first digital autism support network स्थापित किया है और इसका नाम है pay attention, a different mind is a gifted mind. आपको जानना चाहिए जो ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर है ये एक डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी है जिसके कारण जो सोशल कम्युनिकेशन और बिहेवियर जो आपका बिहेव होता है, है ना, बिहेवियरल चैलेंजेस जो हैं पर्सन को देखने में मिलते हैं, पर्सन में देखने के लिए मिलते हैं। वो सही से कम्युनिकेट नहीं कर पाता है, लोगों से सही से घुल मिल नहीं पाता है, इस तरह के चैलेंजेस देखने के लिए मिलते हैं। As part of mission Sagar 9, which INS reached Colombo and delivered critical medical aid to Sri Lanka? Mission Sagar 9 के तहत कौन सा आईएनएस कोलंबो पहुंचा और श्रीलंका को महत्वपूर्ण चिकित्सा सामग्री प्रदान की है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा आईएनएस घड़ियाल। तो श्रीलंका को क्रिटिकल मेडिकल एड यानी कि सहायता प्रोवाइड कराने के लिए आईएनएस घड़ियाल ये कोलंबो पहुंचा है और भारत के मिशन सागर के तहत ये पहुंचा है। यहाँ पर रहा मिशन सागर 9। आपको जानना चाहिए कि आईएनएस घड़ियाल ने यहाँ पर 760 केजीज की जो है मेडिसिन सप्लाई की है। 107 टाइप की मेडिसिन है और 760 किलोग्राम की ये जो है पूरा पैकेजेस गया है यहाँ से भारत से। बाकी आपको सागर के बारे में जानना चाहिए, security and growth for all in the region, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। और इसकी इसी के तहत जो इंडियन नेवी है ये अपनी जो हमारे देश की जो फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं उन तक सहायता पहुंचाती है।
An MOU between Ministry of Rural Development and which company signed for online marketing of SHG products. SHG उत्पादों के ऑनलाइन विपणन के लिए ग्रामीण विकास मंत्रालय और किस कंपनी के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा अमेजॉन। तो देखिए एक एमओयू साइन किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट और Amazon seller services private limited के बीच में, जिसके तहत जो एसएसजी जो एसएचजी प्रोडक्ट्स हैं यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप द्वारा जो बनाए गए प्रोडक्ट्स हैं उनको ऑनलाइन मार्केटिंग प्रोवाइड कराई जाएगी। तो इसमें देखिए जो भी national rural livelihoods mission NRLM के तहत आने वाले जो भी एसएचजी एंटरप्रेन्योर्स हैं तो इनको एक मार्केट प्रोवाइड कराया जाए। मार्केट कैसे प्रोवाइड कराया जाएगा? जो अमेजोन का जो अमेजोन सहेली स्टोर फ्रंट है यहाँ पर इनके प्रोडक्ट्स को शोकेस किया जाएगा। The Minister for Housing and Urban Affairs Hardeep Singh Puri launched the Bharat Tap initiative at the Plumbex India exhibition. आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने प्लम्बेक्स इंडिया प्रदर्शनी में भारत टैप पहल की शुरुआत की है। चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो Ministry of Housing and Urban Affairs and Petroleum Natural Gas Hardeep Singh Puri, इन्होंने भारत टैप इनिशिएटिव लॉन्च किया है। कहाँ पर? प्लम्बेक्स इंडिया एग्जीबिशन जो कि न्यू दिल्ली में हुआ है। तो इसमें जो है प्लम्बिंग से संबंधित, वाटर और सैनिटरी इंडस्ट्री से संबंधित जो प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज हैं उनको जो है यहाँ पर दिखाया गया है, उनसे संबंधित एग्जीबिशन रहा है। तो भारत टैप क्या है? एक इनिशिएटिव है जिसके तहत आपको लो फ्लो यानी कि वाटर का कम फ्लो है ना, ज़्यादा फ्लो नहीं रखना चाहिए, कम फ्लो रखना चाहिए, सैनिटरी वेयर और इस तरह के जो भी प्रोडक्ट्स हैं जिससे वाटर का जो है वेस्टेज कम हो सके, ठीक है, और वाटर का कंजम्पशन जो है ये कम हो सके, ठीक है, तो उससे संबंधित ये एक इनिशिएटिव है, एक पहल है। Who released the book Modi at 20 Dreams Meet Delivery? Modi at 20 Dreams Meet Delivery पुस्तक का विमोचन किसने किया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा एम वेंकैया नायडू। तो हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं एम वेंकैया नायडू, इन्होंने एक बुक रिलीज की है जिसका नाम है Modi at 20 Dreams Meet Delivery New Delhi में, और इसको एडिट और कंपाइल किया गया है ब्लू क्राफ्ट डिजिटल फाउंडेशन के द्वारा। बाकी जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं इन्होंने एक और बुक को जो है रिलीज किया है जिसका नाम है the struggle for police reforms in India, rulers police to people's police, और इसको लिखा है फॉर्मर आईपीएस ऑफिसर प्रकाश सिंह ने।
Who has been appointed as the new Prime Minister of Sri Lanka? Sri Lanka के नए प्राइम मिनिस्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा रनिल विक्रमसिंघे। चलिए जानते हैं इनके बारे में। तो रनिल विक्रमसिंघे जो कि यूनाइटेड नेशनल पार्टी से हैं, ये श्रीलंका के नए प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किए गए हैं। आपको ये फैक्ट जानना चाहिए कि श्रीलंका में 225 मेंबर की पार्लियामेंट है और इसमें रनिल विक्रमसिंघे कि जो ये पार्टी है इसकी केवल एक ही सीट है और ये प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर नियुक्त किए गए हैं। क्यों नियुक्त किए गए हैं? क्योंकि अब तक जो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर रहे महिंदा राजपक्षे, जो कि श्रीलंका के प्रेसिडेंट गोतबाया राजपक्षे के ब्रदर हैं, इन्हें हाल ही में रिज़ाइन करना पड़ा क्योंकि श्रीलंका में जो इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है उसकी वजह से जो यहाँ की सरकार है उसके प्रति लोगों में काफ़ी गुस्सा है। आपको जानना चाहिए रानिल विक्रमसिंघे इससे पहले पांच बार प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और ये इनका सिक्स्थ टर्म होने वाला है। श्रीलंका के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। एक तो ये कि इसकी कैपिटल, लेजिस्लेटिव कैपिटल की बात करें तो श्री जयवर्धनेपुरा कोटे है और executive and judicial capital Colombo है। यहाँ की करेंसी श्रीलंकन रूपी है। यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेजेस सिन्हाला और तमिल है। साथ ही आपको जानना चाहिए श्रीलंका को पहले सिलोन नाम से जाना जाता था। पाक स्टेट इंडिया और श्रीलंका को सेपरेट करता है। Utkarsh Samaroh which was addressed by the PM Narendra Modi held in which state? Utkarsh समारोह जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संबोधित किया किस राज्य में आयोजित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा गुजरात। तो देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने गुजरात के भरूच में उत्कर्ष समारोह को एड्रेस किया है। तो ये जो उत्कर्ष समारोह है ये उत्कर्ष इनिशिएटिव की वजह से मनाया जा रहा है। उत्कर्ष इनिशिएटिव क्या है? ये एक जनवरी से इकतीस मार्च तक चला और इसमें जो भी राज्य सरकार की जो विडोज, एल्डरली और डेस्टिट्यूट सिटीजन से संबंधित जो स्कीम्स हैं तो उन स्कीम्स में ये सभी लोगों का हंड्रेड परसेंट इनरोलमेंट हो सके इस तरह का प्रयास किया गया है। अच्छा, ये कौन कौन सी स्कीम है? एक तो गंगा स्वरूप आर्थिक सहाय योजना है, इंदिरा गांधी वृद्ध सहाय योजना है, निराधार वृद्ध आर्थिक सहाय योजना है और राष्ट्रीय कुटुंब सहाय योजना है। तो जो भी इन स्कीम के तहत एलिजिबल है उन सभी को इसमें एनरोल करने का टारगेट रखा गया था। तो इसी संबंधित है उत्कर्ष समारोह। अच्छा, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी काफ़ी चर्चा में रहे हाल ही में, वैसे तो रहते ही हैं, पर इनसे संबंधित न्यूज़ भी हम देख लेते हैं जब इसमें डिस्कस कर ही रहे हैं। तो देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड से सम्मानित किया गया। प्राइम मिनिस्टर ने थ्री डेज की global AYUSH investment and innovation summit को गुजरात में इनोग्रेट किया है। प्राइम मिनिस्टर ने गुजरात के बनासकांठा में एक new dairy complex potato processing plant को इनोग्रेट किया है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कोपेनहेगन डेनमार्क में सेकंड इंडिया नॉर्डिक समिट को अटेंड किया। और former petroleum secretary Tarun Kapoor, इन्हें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का एडवाइज़र नियुक्त किया गया है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने 108 फीट का जो स्टैचू है लॉर्ड हनुमान का, इसको गुजरात के मोरबी में अनावरण किया। और साथ ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने सेमिकॉन इंडिया कॉन्फ्रेंस 2022 को भी इनोग्रेट किया है।
Balkrishna Doshi has been conferred with the prestigious Royal Gold Medal 2022. This medal is considered the world's highest honor in which field? Balkrishna Doshi को प्रतिष्ठित रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से सम्मानित किया गया है। इस पदक को किस क्षेत्र में दुनिया का सर्वोच्च सम्मान माना जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा आर्किटेक्चर। तो ये है बालकृष्ण दोषी, जानते हैं इस अवार्ड के बारे में। तो देखिए बालकृष्ण विठलदास दोषी ये जाने माने आर्किटेक्ट हैं और इन्हें रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से सम्मानित किया गया है, जो कि one of the world's highest honours है फॉर आर्किटेक्चर। किसके द्वारा दिया गया ये अवार्ड? ये Royal Institute of British Architects RIBA के द्वारा दिया गया है। आपको जानना चाहिए चौरानवे साल के बालकृष्ण दोषी ये इकलौते ऐसे इंडियन हैं जिन्हें रॉयल गोल्ड मेडल और प्रिट्जर आर्किटेक्चर प्राइज, जिसे कि नोबेल प्राइज ऑफ आर्किटेक्चर बोला जाता है, ये दोनों ही प्राइज इन्होंने जीते हैं। ये ऐसा इकलौते इंडियन है जिन्हें दोनों प्राइज मिले हैं। और खुद जो Royal Institute of British Architect है इसके प्रेसिडेंट है साइमन एल्फोर्ड, ये खुद अहमदाबाद जो है आए हैं इनको ये पर्सनली अवार्ड देने, क्योंकि जो दोषी साहब हैं ये हेल्थ के कारण वहाँ अवार्ड लेने नहीं जा सके। तो देखिए कितना प्यारा गेस्चर है कि जेस्चर है कि अपने आप ही ये यहाँ पर आ गए Simon Elford. World Migratory Bird Day 2022 is celebrated on which day? विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2022 किस दिन मनाया जा रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा मई 14। तो देखिए वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे ये मई और अक्टूबर महीने में जो सेकंड सैटरडे आता है ना उस दिन मनाया जाता है। तो जो मई में सेकंड सैटरडे है ये 14 मई है और अक्टूबर में है 8 अक्टूबर का 2022 की हम बात कर रहे हैं। तो 14 मई को इस साल ही मनाया जा रहा है और इसका थीम रहेगा light pollution. Which club clinched Italian Cup with 4-2 victory over Juventus in final? Final में जुवेंटस पर 4-2 से जीत के साथ किस क्लब ने इटालियन कप जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा इंटर मिलान। तो देखिए इंटर मिलान इसने 2022 का इटालियन कप जीत लिया है और फाइनल में इसने जुवेंटस को 4-2 से हराया है। ये रोम इटली में खेला गया और ये इनका एट्थ टाइटल है और 2011 के बाद से फर्स्ट टाइटल है, ये आपको जानना चाहिए। The name cyclone Asani has been given by which country? चक्रवात आसानी नाम किस देश ने दिया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा श्रीलंका। आप देख सकते हैं साइक्लोन आसानी, चक्रवात आसानी ने पकड़ी रफ्तार, बंगाल से उड़ीसा तक के लिए अगले 24 घंटे भारी। चलिए जानते हैं। तो देखिए साइक्ल साइक्लोनिक स्टॉर्म आसानी इसका नाम है। ये आंध्र प्रदेश उड़ीसा कोस्ट से टकराया है और अंडमान सी की तरफ जो है इसका प्रभाव देखा गया है। सदर्न अंडमान सी की तरफ इसका प्रभाव देखा गया है। इसका नाम दिया गया है श्रीलंका द्वारा। ये जो आसानी नाम है श्रीलंका द्वारा दिया गया है, जिसका मतलब होता है सिन्हलीज लैंग्वेज में रैथ।
रैथ का मतलब होता है गुस्सा, आक्रोश। बाकी आपको जानना चाहिए कि आसानी के बाद अब जो नेक्स्ट साइक्लोन आएगा उसका नाम सितरांग है और ये दिया गया है थाईलैंड के द्वारा। तो साइक्लोन हो गया। और इससे पहले वाला जो क्वेश्चन हमने पूछा पढ़ा, ये जो आपकी यूरोप में जो ये फुटबॉल वगैरह के टूर्नामेंट होते रहते हैं ना, इनके विनर भी आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में। साथ ही ये जो साइक्लोन से संबंधित क्वेश्चन होते हैं ये भी पूछे जाते हैं। ISSF Junior World Cup where India's Rudrankksh Patil clinched gold held in which country? ISSF Junior विश्व कप जहां भारत के रुद्राक्ष पाटिल ने स्वर्ण पदक जीता, किस देश में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा जर्मनी। चलिए जानते हैं। तो रुद्राक्ष पाटिल ने गोल्ड मेडल जीता है और अभिनव शाह ने सिल्वर मेडल जीता है। आपस में इन दोनों का मैच हुआ था और कहाँ पर? ISSF junior world cup जो कि सोल जर्मनी में हुआ है। मेंस के 10 मीटर एयर राइफल मैच में इन्होंने मेडल्स जीते हैं। इनके अलावा बात करें तो भारत की ईशा सिंह, इन्होंने विमेंस की 10 metre air pistol team event में गोल्ड मेडल जीता है। और जब ये मिक्स्ड टीम में खेली सौरभ चौधरी के साथ, तब ईशा सिंह और सौरभ चौधरी इन दोनों ने ही गोल्ड मेडल जीता है मिक्स्ड टीम इवेंट में। इंडिया की पलक सरबजोत सिंह, इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। रमिता एंड पार्थ मखीजा, इन्होंने भी सिल्वर मेडल जीता है। India's leading textile and garment manufacturing trade fair Gartex Tex Process India inaugurated in which city? Bharat के प्रमुख कपड़ा और परिधान निर्माण व्यापार मेले गार्टेक्स टेक्स प्रोसेस इंडिया का उद्घाटन किस शहर में हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा मुंबई। चलिए जानते हैं। तो Union Minister of State for Textiles and Railways Darshana Jardosh, इन्होंने गार्टेक्स टेक्स प्रोसेस इंडिया, जो कि इंडिया का leading textile and garment manufacturing trade fair है, इसको इनोग्रेट किया है मुंबई महाराष्ट्र में। अच्छा, यहाँ पर टेक्सटाइल सेक्टर संबंधित आपको दो तीन पॉइंट्स जानने चाहिए। इस तरह के पॉइंट्स भी आपसे पूछ लेते हैं। एक तो ये कि भारत की जीडीपी में जो टेक्सटाइल सेक्टर का है ये टू परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है, और भारत का जो एक्सपोर्ट अर्निंग है, एक्सपोर्ट से जो अर्निंग होती है उसमें फिफ्टीन परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन टेक्सटाइल सेक्टर का है, तो काफ़ी ज़्यादा है। और जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन है उसमें टेक्सटाइल सेक्टर कॉन्ट्रीब्यूशन है टेन परसेंट। इसी तरह से जो आपके ये जी सेवन हो गया, ब्रिक्स हो गया, जी ट्वेंटी हो गया, इनके भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि वर्ल्ड जीडीपी में इनका कितना प्रतिशत हिस्से है, है ना। इस तरह से वर्ल्ड पॉपुलेशन में कितना है, वहाँ से भी इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेते हैं। Which company was conferred the first prize of Rajbhasha Shield for 2020-21? किस कंपनी को 2020-21 के लिए राजभाषा शील्ड का प्रथम पुरस्कार प्रदान किया गया है? सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी है, एनएचपीसी। तो Union Minister of Power and New and Renewable Energy R K Singh, इन्होंने एनएचपीसी लिमिटेड को 2020-21 के लिए फर्स्ट प्राइज और 2018-19 के लिए सेकंड प्राइज दिया है। किस चीज़ के लिए? जो हिंदी सलाहकार समिति है, इसमें राजभाषा इम्प्लीमेंटेशन के लिए।
Pandit Sukhram who passed away on May 11 was a public personality in which field? Pandit Sukhram जिनका 11 मई को निधन हो गया, किस क्षेत्र में एक सार्वजनिक व्यक्तित्व थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, पॉलिटिक्स। चलिए जानते हैं इनके बारे में। तो फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर और कांग्रेस स्टालवर्ट, स्टालवर्ट मतलब, ए, मतलब काफ़ी अच्छा कद हो, बड़ा कद हो किसी ग्रुप में, किसी ऑर्गेनाइजेशन में, उसको बोलते हैं स्टालवर्ट। तो Congress stalwart Himachal in Himachal Pradesh politics Pandit Sukhram passed away at 94। तो हिमाचल प्रदेश थे, हिमाचल प्रदेश कांग्रेस के ये रहे हैं, ठीक है, नाम है इनका पंडित सुखराम, इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो ये minister of communications and information technology रहे हैं उन्नीस सौ तिरानवे से छियानवे तक। Which state launched Chara Bijai Yojana? तो किस राज्य ने चारा बिजई योजना की शुरुआत की है? सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी है, हरियाणा। चलिए जानते हैं, हरियाणा गवर्नमेंट ने चारा बिजई योजना यानी कि फोडर कल्टीवेशन स्कीम इसको लॉन्च किया है फार्मर्स के लिए। अब इस स्कीम के तहत क्या होगा कि जो भी फार्मर्स हैं जो चारा उगाते हैं, तो यदि वो 10 एकड़ तक की लैंड में चारा उगाते हैं तो उन्हें पर एकड़ टेन थाउजेंड रुपीज़ की फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी। शर्त यह है कि जो गौशाला है उसमें ही ये अपना ये जो चारा वगैरह है ये देंगे। बाकी हरियाणा के बारे में आप जानते हैं, गवर्नर बंदारू दत्तात्रेय है, कैपिटल चंडीगढ़ है, चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर है। और हाल ही में मैंने पढ़ा था कि हरियाणा सरकार ने एक ऐप लॉन्च किया है जिसके तहत जो सैंड और माइनिंग व्हीकल्स हैं उनकी मूवमेंट को ट्रैक किया जा सकता है। Which insurer launched financial literacy campaign Inspire? किस बीमाकर्ता ने वित्तीय साक्षरता अभियान इंस्पायर शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस। तो देखिए भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने एक फाइनेंशियल लिटरेसी कैंपेन लॉन्च किया है जिसका नाम है इंस्पायर, और inspire enabling and empowered future. तो जो महिलाएं हैं उनमें फाइनेंशियल अवेयरनेस फैलाने के लिए इस, ये, इस कैंपेन को लॉन्च किया गया है ताकि वो अपने भविष्य में जो है अच्छी फाइनेंशियल डिसीजंस ले सकें, ठीक है, सही फाइनेंशियल डिसीजंस ले सकें। बाकी आपको जानना चाहिए जो भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस है, managing director and CEO Parag Raja है, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। और आपको जानना चाहिए भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस अब आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस का पार्ट है। Which state launch the second phase of the Ladli Lakshmi scheme? Ladli Lakshmi योजना के दूसरे चरण का शुभारंभ किस राज्य ने किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है, मध्य प्रदेश।
तो देखिए लाडली लक्ष्मी स्कीम ये मध्य प्रदेश सरकार द्वारा लॉन्च की गई है और इसका आप दूसरा फेज जो है, सेकंड फेज, ये यहाँ के सीएम शिवराज सिंह चौहान द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इसमें जो भी गर्ल्स हैं जो बारहवीं क्लास के बाद कॉलेज में एडमिशन लेंगी उनको twenty fifth twenty five thousand rupees जो है अमाउंट प्रोवाइड कराया जाएगा। बाकी मध्य प्रदेश के बारे में आपको जानना चाहिए कि कैपिटल भोपाल है, चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान है, गवर्नर मंगूभाई पटेल है। India's first tribal health observatory to come up in which state? Bharat की पहली जनजातीय स्वास्थ्य वेधशाला किस राज्य में स्थापित होगी? सही आंसर ऑप्शन ए है ओडिशा। तो देखिए ओडिशा में इंडिया की इंडिया की जो है ऑब्जर्वेटरी सेटअप की जाएगी, जिसके तहत जो ट्राइबल पॉपुलेशन है राज्य में, ठीक है, उनका हेल्थ का पूरा डेटा रिकॉर्ड जो है उसमें रहेगा कि जो ये ट्राइबल पीपल हैं, है ना, इनको कौन सी बीमारी ज़्यादा होती है और किस तरह का इलाज इनको सूट करता है, किस तरह के पर्यावरण में ये रहते हैं, तो ये सभी जो है इनकी जो हेल्थ हिस्ट्री है वो सब इसमें दर्ज की जाएगी। तो क्या नाम है इसका? ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी, ट्राई हॉब। तो इस तरह का एक भारत में पहली ऑब्जर्वेटरी है जो ट्राइबल के लिए डेडिकेटेड है। उड़ीसा के गवर्नर गणेशी लाल है, आप जानते हैं, कैपिटल भुवनेश्वर है, चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक है। आगे बढ़ेंगे। Which country hosted the Intersolar Europe 2022? Intersolar Europe 2022 की मेजबानी किस देश ने की है? सही आंसर ऑप्शन डी है जर्मनी। तो देखिए इंटरसोलर यूरोप ये वर्ल्ड का लीडिंग एग्जीबिशन है सोलर इंडस्ट्री के लिए और ये 11 से 13 मई के बीच म्यूनिख जर्मनी में जो है आयोजित किया गया। तो भारत की ओर से यहाँ पर जो union minister of state for ministry of new and renewable energy है भगवंत खूबा, इन्होंने भारत को रिप्रेजेंट किया है। अच्छा, इन्होंने यहाँ पर पीआईबी से मैंने न्यूज़ ली है तो उसमें पीआईबी में भी लिखा था कि जो भगवंत खूबा इन्होंने यहाँ पर पंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिए गए पंचामृत टारगेट का भी जिक्र किया। तो उसमें पीआईबी के आर्टिकल में लिखे हुए थे ये पंचामृत टारगेट, देख लेते हैं क्या क्या है। एक तो ये कि 2030 तक भारत अपना non fossil energy capacity 500 gigawatt generate करेगा और यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी 500 गीगावाट जनरेट करेगा 2030 तक, ये तो हम सब जानते हैं। दूसरा ये था कि 2030 तक भारत की जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है उसमें फिफ्टी प्रतिशत, फिफ्टी परसेंट माफ़ कीजिएगा, फिफ्टी परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू आएगा। तीसरा पॉइंट इसमें यह है पंचामृत टारगेट में कि 2030 तक Bharat 1 billion carbon emission reduce करेगा। फोर्थ यह है कि कार्बन इंटेंसिटी को 2030 तक भारत 45% से कम करेगा। और फिफ्थ है इसमें पंचामृत टारगेट का जो फिफ्थ पॉइंट है ये ये है कि 2070 तक जो नेट जीरो कार्बन एमिशन है वो हम अचीव कर लेंगे। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखते हैं। Where is the Indian museum located? Khongjom war memorial complex situated in which state?
Which company has acquired Kohinoor rice brand from McCormick Switzerland GmbH? Apple is discontinuing the sales of which of its devices according to its blog post on May 10? Which bank launched the 98th quarterly industrial outlook survey 2022 to assess business sentiment? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.